नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? मैं आपका अपना श्रवण CLC Sikar से। आप दोस्तों इस समय जिला स्तरीय प्रतिभा खोज प्रतियोगिता एग्जाम जो 27 फरवरी को आज आपने 12 से 2 के बीच राजस्थान के 270, 270 परीक्षा केंद्रों पे दी है, 5वीं, छठी, 7वीं, 8वीं, 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं। और आप अब उस पेपर का देख रहे हैं वीडियो Solution CLC Sikar के यूट्यूब चैनल प्लेटफॉर्म पे। क्यों सही कह रहा हूं? बोलो, पेपर कैसा रहा? मजा आया? देखो ओएमआर सीट मिली है ना, एक इतना सुंदर सा पेपर आपके पास आया, ऑब्जेक्टिव एग्जाम आपने पहले बार दी। एक बात ध्यान चाहूं बच्चों, गार्जियंस आप भी इसको देख रहे हैं, सुने, ये एग्जाम केवल स्कॉलरशिप का मकसद नहीं होता हमारा। इस एग्जाम का मकसद केवल स्कॉलरशिप नहीं है, केवल एडमिशन नहीं है। इस एग्जाम का मकसद है कि पांचवीं, छठी, सातवीं में ही बच्चे को बता दिया जाए कि ओएमआर सीट क्या होती है, ऑब्जेक्टिव एग्जाम क्या होती है। क्योंकि साहब NEET और JEE या कोई भी एग्जाम देना कॉम्पिटिटिव, करीब करीब एग्जाम्स आजकल कहाँ होती है, ओएमआर पे होती हैं। तो आप सोचो कि एक पांचवी क्लास का बेटा बेटी आज ओएमआर को भर रहा है, हो सकता है उसे गलतियां हो गई होंगी, हो सकता है एग्जाम को ढंग से नहीं दे पाया होगा, फिर भी उसने एक कदम बढ़ाया अपने अच्छे भविष्य की तरफ। तो ये वीडियो Solution आप देख रहे हैं, हर क्लास का अलग अलग वीडियो Solution है, पूरा वीडियो Solution देखें। आपको किसी भी प्रश्न में लगता है कि हमने Solution गलत दे दिया या कि गलत है, तो प्लीज आप अपना नाम, अपनी क्लास, अपना रोल नंबर और क्वेश्चन नंबर लिख के मेरे इस नंबर पे double nine two eight seven three double eight double eight WhatsApp कर दें आप लोग। बोलो हाँ या ना। और 27 तारीख की ही रात को 9 बजे इस पेपर की आंसर शीट भी आपके पास आ जाएगी। इस पेपर की आंसर शीट भी आज 27 फरवरी को ही रात को 9 बजे हमारी साइट पे, साइट कौन सी, D T S E dot C L C Parivar dot in, यानी इस एग्जाम की जो भी हिस्ट्री है वो सारी यहीं रहेगी। अब फिर से एक बार स्लाइड देख लें, D T S E dot C L C Parivar dot in. Okay, exam हो गई, वीडियो Solution देख लिया, डाउट खत्म हो गए, आंसर मिला लिए, नंबर जोड़ लिए। ओके डियर, रिजल्ट कब आएगा? ध्यान आपको, रिजल्ट आएगा 3 मार्च को शाम को 5 बजे। हाँ, वो साइट पे जाओ, देखो आप साइट पे जाओगे, ये रिजल्ट की साइट खुलेगी 3 तारीख को ही 5 बजे। देखो ये रहा, अपना रोल नंबर फीड करो, अपना मोबाइल नंबर फीड करो। अब पुरस्कार कब दिए जाएंगे, लो लिस्ट पड़ी, वैसे आपको पता है आपके पेपर के लास्ट पेज पे देखा होगा ना, ये किस जिले में हम लोग कब आ रहे हैं। बाकी स्लाइड भी देख लो आप हमारी साइड पे। हाँ, सीकर, चूरू, झुंझुनू, अजमेर, राजसमंद की डेट्स हम होली के बाद देंगे, क्योंकि आपको पता 5 मार्च से लेके 16 मार्च तक लगातार मैं फंक्शन कर रहा हूं। हाँ, मैं खुद आ रहा हूं साहब, बिल्कुल बिल्कुल 29 के 29 जिले में खुद कवर करने आऊंगा। नो डाउट लोड रहेगा, भागादौड़ी रहेगी, लेकिन दोस्तों झोंपड़ी में बैठी खोपड़ियों को आगे बढ़ाना, प्रतिभाओं को तलाश कर आगे लेके जाना, मेरे जैसे बहुत से और भी श्रवण गांव में बैठे होंगे, मेरे से बहुत से श्रवण को श्रवण CLC तक के मुकाम पे पहुंचाने का अभियान आखिरी सांस तक रहेगा मेरा। CLC बाई चांस नहीं है साहब। आज के 26 साल पहले जब SIKAR में मैंने कोचिंग स्टार्ट किया था, माफी चाहता हूं गलत शब्द काम ले रहा हूं, अपने आप में कैरियर का सुसाइड केस था ये। आज तो लोग नकल करते हैं यहां, आज तो चलते हुए बाजार में कोई भी अपने ठेला लगा लेता है, लेकिन हमने SIKAR की जमीन पे एक बीज बोया, उस बीज की खुशबू है कि आज हजारों हजारों बेटा बेटी हर साल CLC के माध्यम से मेडिकल में जाता, IT में जाता, एनआईटी में जाता है। CLC ना किसी की होड़ में बनी, ना किसी को तोड़ के बनी। CLC मूल बीज है, एक विचार बीज है जो जमी फोड़ के बनी। और इसीलिए दोस्तों आज 270 गार्जियन सब सोच के देखो, राजस्थान के 29 जिले 270 सेंटर पे एक टाइम एग्जाम, पेपर की क्वालिटी आपके सामने है, अल्टीमेट पेपर, उसका रिजल्ट कब आएगा, आप वीडियो Solution देख रहे हैं, आप की देख रहे हैं, उसके बाद फंक्शन, और हर जिले पर आकर, ऐसा नहीं कि एग्जाम करा ली फिर मैं आओ SIKAR आ जाओ हमारे पुरस्कार लेने, क्यों भाई SIKAR क्यों आओ, SIKAR तो बाद की बात है। आपके जिले पर आकर आपका पुरस्कार वितरण किया जाएगा। डेट और टाइम आप जरूर प्लीज वॉच कर लें। हाँ, पुरस्कार वितरण समारोह में सभी मेरे अपने सादर आमंत्रित हैं। जिन बच्चों ने एग्जाम दी है उनको तो आना ही आना है, अन्य बच्चे भी MOTIVATIONAL सेमिनार भी होगा हमारा वहां, उसको सुनना भी आप आना चाहें तो आप आ सकते हैं। वैसे इस कोरोना के टाइम में मेरे शाम के लाइव सेशन से बहुत से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष मेरे अपने जुड़े हुए हैं। आपको ध्यान है ना, मैं डेली शाम को साढ़े छह बजे CLC Sikar Facebook page, CLC Sikar YouTube channel और श्रवण CLC मेरे जो पेज है उन सब पे साढ़े छह लाइव आता हूं। आज मुझे बहुत अच्छा लगा। आज लेटेस्ट वीडियो से पहले ही हमारे भरतपुर के दो बहुत ही गांव के सिंपल से किसान भाई आए, उन्होंने कहा चौधरी साहब हम आपका लाइव देखते हैं, तो सिर्फ मेरे आंखों पानी आ गया। उस दिन पता लगा कि दोस्तों हकीकत ये है, भगवान कृष्ण की बात आज बहुत अच्छी लगी कि यदि कर्म को मन से किया जाए तो फल की इच्छा करने की कहीं आवश्यकता नहीं है, फल भगवान अपने आप देता है, तो दे रहा CLC को। ओके, वापस पॉइंट पे आते हैं। ठीक है डियर, तो एग्जाम हो गई, वीडियो Solution देख लिया, की आ गई। 5 मार्च से 16 मार्च तक आपको फंक्शन में आना है। हाँ भाई, फंक्शन में आने के लिए, पुरस्कार के लिए आपको अपने एडमिट कार्ड, प्रवेश पत्र की कॉपी साथ लानी होगी। और एक बात निवेदन करना चाहूंगा, यदि आप फंक्शन में नहीं आ पाए तो फिर पुरस्कार देने के लिए संस्था की व्यवसायिक जिम्मेदारी नहीं है, फ्रेंडली जिम्मेदारी फिर भी हमारी है। हाँ, SIKAR कभी आओगे तो दिया दिया जाएगा। आप सोचो कि उदयपुर फंक्शन था, मैं वापस उदयपुर पुरस्कार देने आऊंगा, संभव नहीं हो सकता। हाँ, SIKAR आने के बाद आप पुरस्कार बाद में ले सकते हैं। मैं बहुत गहरी बात कह रहा हूं। फंक्शन जिस डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर फंक्शन पे आपको पुरस्कार लेना है तो प्लीज खुद आना पड़ेगा, एडमिट कार्ड साथ लाना होगा, और नगद पुरस्कार के लिए आपको अपना आधार कार्ड भी साथ लाना होगा। और इसके अलावा मैं इस वीडियो से सब अपनों से अपील करता हूं, जो जिंदगी में कुछ करना चाहते हैं, जो जितना जानते हैं दोस्तों जो जीना जानते हैं वो काम सिखाती है CLC. CLC जीतना सिखाती है, जीना सिखाती है। ये सुनना देखना है तो आपका अपना श्रवण आपके खुद के जिले में आ रहा है आपसे बात करने के लिए। हर दिन सुबह शाम दोनों टाइम मीटिंग्स, लोड रहेगा पर फिर भी एक जुनून है। फिर किसी झोंपड़ी में बैठी खोपड़ी को IT में भेजना है, फिर किसी सामान्य से परिवार के बच्चे को दिल्ली एम्स भेजना है। साहब सपने बड़े हैं तो काम तो करना ही पड़ेगा ना, सपने बड़े हैं तो जगना ही पड़ेगा ना साहब। कलाम साहब की बात साहब बहुत अच्छी लगती है कि सपने वो नहीं होते सोने के बाद आते हैं, सपने वो होते हैं जो सोने नहीं देते हैं। और इसी सपनों को पूरा करने के लिए हम जिले जिले, गांव गांव, डगर डगर घूम रहे हैं। क्योंकि माफी चाहता हूं उन लोगों के तो बहुत रखवाले हैं जिनके घर में अर्थ भी है और गाइडलाइन भी है। श्रवण और CLC तो उनके सारथी हैं जिनके घर में ये नहीं पता IT medical क्या होती है। अर्थ का भी थोड़ा अभाव है, थोड़ा भाव गाइडलाइन का भी है। वो घबराए नहीं, आपके साथ आपका श्रवण है ना, आपकी CLC है ना। ओके डियर, तो बहुत सारी बातें हैं। फंक्शन में आना है, किस दिन किस जिले में आपका फंक्शन है उस दिन आना है। डेढ़ से दो घंटे आपके साथ रहूंगा, बातें करेंगे। और मेरे सारे अपने प्लीज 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 निवेदन है आपके भाई का, सारे अपने इस विजयोत्सव में, इसको नाम विजयोत्सव है, पर पुरस्कार वितरण समारोह बोल दो चाहे विजयोत्सव बोल दो, आप सब सादर आमंत्रित। ओके, thank you, जय CLC.
Hello friends, myself Nadeem, team chemistry. तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं DTS D, district level talent search जो एग्जाम हुआ है उसका मैं क्लास 12 का फिजिकल Chemistry का पार्ट आपसे डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 51 से स्टार्ट है। Two liquids A and B having vapour pressure of 200 torr and 260 torr respectively. At same temperature, the equimolar binary solution of these liquid have having vapor pressure of 225. अब देखो इक्विमोलर बाइनरी सॉल्यूशन का लिक्विड का वेपर प्रेशर दिया भी हुआ है आपको at same temperature, correct statement. तो अब आप जानते हो कि आइडियल के लिए P solution क्या होता है, P not A, A हमने मान लिया है कोई A और B यहाँ पे दिया है, उसका mole fraction A plus P naught B, इसका मोल फ्रैक्शन क्या आएगा। तो अगर जो डेटा हमें दिया हुआ है इक्विमोलल, तो both having, both A and B having same mole, same moles, तो मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, अगर मान लो कुछ भी मान सकते हो सेम मोल में, ए ही मान लो, अगर ए का ए मोल है बी का भी ए ही होगा, वन वन मान सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जैसे मान लिया कि इसका मोल वन है तो इसका मोल फ्रैक्शन कितना होगा, one mole divide by total moles divide by two, same as B का mole fraction one by two same mole है। P naught A P naught B दिया हुआ है, देखो हैविंग वेपर प्रेशर ये दिया हुआ है।
तो देखो 200 hundred into one by two plus two sixty into one by two. अब इसको सॉल्व करो, देखो ये आ जाएगा 100 और ये कितना हो जाएगा 130, ये कितना आ रहा है 230। तो जो आइडियल है पी आइडियल वो आया है कितना 230, यस। और पी ऑब्जर्व कितना है, पी ऑब्जर्व कितना है, पी ऑब्जर्व है 225, 225। तो पी आइडियल ज्यादा है कि नहीं, मतलब पी ऑब्जर्व कम हो गया, पी ऑब्जर्व क्या हो गया, पी आइडियल से कम हो गया, P observe less than P ideal. तो जो ग्राफ होगा, मान लो आइडियल का ग्राफ कुछ इस टाइप का अगर है तो ऑब्जर्व जो है वो क्या है, कम है, आइडियल से क्या है, कम है। ऐसा अगर है तो आइडियल का क्या है, पी आइडियल का मान लो ये है, ठीक है, पी आइडियल का मान लो ये ग्राफ है और पी ऑब्जर्व क्या आ रहा है, कम आ रहा है। तो ऐसे डेविएशन क्या बोलते हैं, नेगेटिव डेविएशन बोला जाता है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा, second answer. Okay, next question पे चलते हैं। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें इसमें पूछा है which of the following pair of solution is isotonic. Isotonic के लिए, आइसोटोनिक के लिए आप बोल सकते हो I1 C1 equal to क्या होगा, I2 C2। अब देखते हैं I1 C1 जिसका I2 C2 बराबर हो गया वही आइसोटोनिक, अदरवाइज नहीं है। पहला वाला चेक करते हैं, 1.1 m दिया है और आप जानते हो कि ग्लूकोज एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट है तो इसका वांट हाफ फैक्टर कितना होगा, 1। और इसका देखो यूरिया का मोलैरिटी दिया है 0.2, ये भी नॉन इलेक्ट्रोलाइट है तो कितना होगा, 1। अभी देखो इधर 0.1 आ रहा है, इधर 0.2 आ रहा है, तो I1 C1 equal to I2 C2 नहीं हुआ, तो ये तो नहीं हो सकता। <clears throat> दूसरा वाला चेक करो, I1 C1, I1 C1, I1 इसका देखो NaCl strong electrolyte है, Na positive plus Cl negative, तो इसका <coughs> I की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 2। तो I1 इसका हो गया 2, C1 इसका कितना दिया है 0.1 equal to I2 sodium sulphate, इसको ब्रेक करो 2Na positive plus SO4 2 negative, तो I2 कितना हो, I2 कितना हो जाएगा इसका 3 पॉइंट इंटू पॉइंट वन, इसका कितना <coughs> I हो गया 3 इंटू पॉइंट वन, मोलैरिटी 0.1 और इसका I2 कितना आ रहा है 3 आ रहा है। तो देखो ये भी सेट नहीं हो पाया हमारा, I1 C1 equal to I2 C2 हमारा नहीं हो पा रहा है, तो ये भी पॉसिबल नहीं। अब थर्ड वाला देखो, <coughs> एक तरफ है NaCl और दूसरी तरफ क्या है KCl। इसका मोलैरिटी कितना दिया है 0.1 और इसका वांट हाफ फैक्टर कितना आएगा 1। इधर आ जाओ, इसका मोलैरिटी कितना दिया है 0.1, वांट हाफ फैक्टर इसका भी कितना आएगा 1। अब देखो I1 C1 equal to क्या हो गया I2 C2। इस कंडीशन को कौन फॉलो कर रहा है, थर्ड वाला। तो आंसर कौन सा चला जाएगा, थर्ड वाला। आप चाहे तो इसको भी चेक कर सकते हैं, तो ये नहीं आएगा। I1 C1 equal to I2 C2 को सिर्फ कौन फॉलो कर रहा है, ओनली थर्ड। तो आइसोटोनिक के कंडीशन को कौन सा फॉलो, कौन फॉलो कर रहा है, थर्ड फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है कॉम्प्लेक्स है, देखो COCl3.XNH3। Option में आप देख रहे हो it is 0.1 molal, इसकी मोलैलिटी दिया हुआ है 0.1, इसका डेल्टा टीएफ भी दे रखा है, delta T F equal to कितना दिया है 0.558 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। चलो के एफ आपको पता है 1.86 और 100% आयनाइजेशन भी है और दिया है कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होना चाहिए इसका, 6 होना चाहिए। तो देखो सभी में कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है, 1 5 3। अब देखो ये तो हो ही नहीं सकता, ये पॉसिबल ही नहीं क्योंकि इसमें देखो कोऑर्डिनेशन नंबर 5 और 3 कितना हो गया 8, 6 वाला ये है, ये देखो कितना हो रहा है 5, तो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होना चाहिए 6, ये भी पॉसिबल नहीं है। अब इसमें देखो 4 एंड 2 6 हो गया, 5 एंड 1 6, तो या तो फोर्थ आंसर होगा या तो क्या होगा, फर्स्ट आंसर होगा, ठीक है। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में आपने किया है। तो अब हमें बोला है कि 100% आयनाइजेशन भी है। 100% आयनाइजेशन जब होता है तो आई की वैल्यू किसके बराबर हो जाती है, एन के बराबर हो जाती है। तो अब आप देखो, अब हमें आई निकालना पड़ेगा, जिसका आई मैच कर गया जिससे, वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो देखो फार्मूला आपको याद होगा, delta T F equal to क्या होता है, आई के एफ इंटू एम होता है। डेल्टा टी एफ कितना दिया हुआ है 0.558, आई के एफ की वैल्यू 1.86 है और मोलैलिटी कितना दिया हुआ है इसका 0.1। अब आप देखो आई जब निकालोगे तो इसका आ जाएगा 3, डिवाइड करके देख लेना आप, आई आ गया 3। अब हमें देखना है चूंकि 100% डिसोसिएशन है, सो आई की वैल्यू किसके बराबर होनी चाहिए, एन के बराबर। तो जिसका एन 3 आएगा उसका आई भी 3 आ जाएगा। इसको आप देखो डिसोसिएट करो <coughs> तो आपको याद होगा कि अंदर वाला तो डिसोसिएट नहीं होगा, बाहर वाले डिसोसिएट होते हैं। तो देखो इसको लिखोगे तो क्या आएगा, C O N H three five Cl, ठीक है, एंड पॉजिटिव, और ये वाला क्या दे देगा, टू सी एल माइनस। तो एक मोल ये हो गया और दो मोल ये हो गया। N की वैल्यू कितनी हो गई, थ्री। चूंकि हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन है तो I की वैल्यू भी कितनी होगी, थ्री। तो खैर आंसर तुम्हारा फर्स्ट आ ही गया। अब देखो ये थ्री नहीं आएगा, ये क्या आएगा, टू आ जाएगा। देखो एक इसका आएगा और एक इसका आएगा, तो I की वैल्यू इसको टू आएगी, जबकि हमें क्या सेटिस्फाई कराना है, I की वैल्यू थ्री। तो आंसर कौन सा चला जाएगा हमारा, फर्स्ट आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं। <coughs> तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है question number fifty four, in which mode of expression the concentration of solution remain independent on temperature. तो इंडिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर किस पर होता है, जिसमें वेट बाई वेट आ जाए, जैसे या मोल बाई मोल आए, जैसे मोलैलिटी, मोलैलिटी ना, mole fraction, mole fraction, percentage weight by weight, ये सभी क्या है, independent on temperature. Weight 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 सिर्फ और वॉल्यूम उसमें ना आए, ठीक है। तो इसमें आंसर कौन सा चला जाएगा अपना, थर्ड आंसर चला जाएगा। बाकी सभी में क्या आएगा, वॉल्यूम तो आएगा ही, ओके। तो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट इन तीनों में से कोई भी हो सकता है। Yes, next question, next question हमारा क्वेश्चन नंबर 55। अब देखो इसमें लिखा है which of the following does not show positive deviation from Raoult's law. थोड़ा सा याद भी रखना पड़ता है इसको, एनसीईआरटी में एग्जांपल भी है। तो पॉजिटिव डेविएशन कौन नहीं शो करता है, तो देखो ये पॉजिटिव डेविएशन नहीं शो करता है। बेंजीन और क्लोरोफॉर्म पॉजिटिव डेविएशन नहीं शो करते हैं, ये क्या शो करते हैं, नेगेटिव डेविएशन। बाकी सभी क्या होते हैं, पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं। बाकी सभी क्या कर सकते हैं, शो करते हैं पॉजिटिव डेविएशन। तो थोड़ा सा याद भी रखना पड़ता है, याद रख लीजिएगा तो ज्यादा बेहतर होगा। और कम से कम आपको याद होना चाहिए कौन सा, जो एनसीईआरटी में पॉजिटिव नेगेटिव डेविएशन के एग्जाम्पल है ना, उनको याद कर लीजिए, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है क्वेश्चन नंबर 56, सॉलिड स्टेट से है, the ratio of number of atoms present in simple cubic. Simple cubic में क्या होता है, सिंपल क्यूबिक में atoms only present at corners, present at corners of cube. तो इसका Z कितना आएगा, इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम, सारे कॉर्नर पे है तो कॉर्नर कितने होते हैं 8, और कंट्रीब्यूशन एट वन कॉर्नर कितना होता है वन बाई एट, तो कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। अब दूसरा है बॉडी सेंटर बीसीसी, तो इसमें कहां होता है, कॉर्नर के साथ साथ कहां पे होते हैं, कॉर्नर के साथ साथ कहां पे होते हैं, बॉडी सेंटर पे होते हैं। तो कॉर्नर से कितना आया one by eight into eight plus body centre से पूरा कितना आ जाता है वन, वो तो सेंटर में है, तो बीसीसी का जेड कितना हो गया टू। एफसीसी, एफ सी सी में कहां कहां होते हैं? कॉर्नर और फेस पे। कॉर्नर सारे कॉर्नर से one by eight into eight, सारे फेस से one by two into six, add करोगे तो कितना आ जाएगा? फोर। तो रेशियो देख लो आप, एस सी बॉडी सेंटर तो one ratio two ratio four, first answer <coughs> one ratio two ratio four. Okay, next question देखो, ये भी बिल्कुल <coughs> अब आपको इसको वेरीफाई कराना है। तो जैसे कोई एक पकड़ लेते हैं, जैसे मान लो सी के साथ <coughs> वन बाई टू आना चाहिए, सी के साथ क्या आना चाहिए? वन बाई टू, सी के साथ वन बाई टू आना चाहिए। अब वन बाई टू कब होगा? आपको याद होगा, जैसे मान लो हमें, जैसे ये, ये, ये कर लेते हैं एक बार ना, इसको वेरीफाई कर लेता हूँ। जैसे इसका हमें इंस्टेंटेनियस रेट लॉ लिखना है तो आपको याद होगा कि stoichiometry one D B over D T minus में इक्वल टू माइनस स्टोइकोमेट्री नीचे ले ली गई one by three D D over D T equal to one by four D A over D T equal to product है ना तो plus D C over D T. Yes, अब जैसे वन, हमें one by two D C over D T चाहिए। अब देखो यहां वन बाई टू है तो इसको अगर करोगे तो ये one by two, one by one by two करोगे तो टू पर चला जाएगा ना, तो मैच नहीं करेगा। और देखो सी, ये वन बाई टू है तो one by one by two करोगे तो टू कहां चला जाएगा ऊपर, जबकि हमें चाहिए यहाँ पे क्या वन बाई टू। हाँ देखो यहाँ पे आ रहा था वन बाई टू, यहाँ पे आ रहा है और यहाँ पे आ रहा है, और मैच करा लो, ऐसे मैच करा सकते हो। डी में हमें चाहिए वन बाई थ्री, डी में भाई चलो ठीक है वन बाई थ्री है, डी में हमें चाहिए वन बाई थ्री लेकिन माइनस में चाहिए, और जबकि इसमें डी किसमें आएगा प्लस में आएगा, क्योंकि हमें माइनस में चाहिए, मतलब रिएक्टेंट साइड होना चाहिए। तो ऐसे जरूरी नहीं कि आप पूरा लिखो ना, आप ऐसे मैच करा के भी काम कर सकते हो। खैर आंसर हमारा कौन सा मैच कर रहा है, थर्ड आंसर मैच कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में जैसे लिखा रेट कांस्टेंट, रेट कांस्टेंट दिया हुआ है, ये देखो के की वैल्यू दिया है <coughs> three into ten to the power minus five per second. इसका पर सेकेंड, के का पर सेकेंड अगर है तो यूनिट किसका होता है, फर्स्ट ऑर्डर का होता है, फर्स्ट ऑर्डर। के के यूनिट से हमें यह पता लग गया जो गिवन इक्वेशन है वो क्या है, फर्स्ट ऑर्डर है। Then the initial concentration of, अच्छा रेट भी देखो, if rate is this, के दिया हुआ है तो इनिशियल कंसंट्रेशन, तो R equal to K N two O five ना, फर्स्ट ऑर्डर है तो वन हो गया। रेट कितना दिया हुआ है, 2.4 point four into ten to the power minus five. K की वैल्यू है three into ten to the power minus five. इसका कंसंट्रेशन हमें बताना है, फर्स्ट ऑर्डर है ही, तो अब आप कर लो। देखो ये फाइव से तो फाइव कट गया, <clears throat> तो कितना आ जाएगा एन टू ओ फाइव, कितना आ जाएगा एन टू ओ फाइव आ जाएगा पॉइंट एट, एन टू ओ फाइव कितना आ जाएगा पॉइंट एट, ठीक है। तो बस इसमें एक छोटा सा पॉइंट ये था कि आपको ये पता करना पड़ता है कि ये ऑर्डर कौन सा है, और उसके लिए हिंट क्या था, रेट कांस्टेंट। रेट कांस्टेंट दिया हुआ है ना, तो हो जाएगा। <coughs> नेक्स्ट करते हैं, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में इसका हमें डिसअपियरेंस का लिखना है। तो डिसअपियरेंस एक बार तो मैं ऐसे लिख देता हूं अभी, माइनस ऑफ अगर इसको लिखना हो तो minus of one by two D A over D T, ये डिसअपियर हो रहा है इक्वल टू, अब देखो डिसअपियर का पूछ रहा है ना, तो अगर डिसअपियर ही हो रहा होगा उस इक्वेशन में तो साइन पॉजिटिव ले लेना, अदरवाइज नेगेटिव ले लेना। अच्छा, ऑल स्टेप्स आर एलिमेंट्री, देखो लिखा है ना फॉर एलिमेंट्री रिएक्शन, तो जो एलिमेंट्री रिएक्शन में मॉलिक्यूलरिटी है वही ऑर्डर हो गया। <clears throat> और रेट लॉ क्या कहता है कि rate is, rate is directly proportional to the concentration power और पार्शियल प्रेशर पावर। तो <clears throat> रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है, directly proportional to the concentration of reactant raise to the power their order, और एलिमेंट्री है तो मॉलिक्यूलरिटी ऑर्डर क्या होता है, सेम होता है। और हमने क्या बताया <clears throat> कि पॉजिटिव नेगेटिव कैसे लेना है, जैसे डिसअपियर हो रहा है ना, तो डिसअपियर हो रहा होगा तो पॉजिटिव साइन लेना, जैसे इधर देखो ये डिसअपियर हो रहा है तो साइन पॉजिटिव, अगर इस वाले से देखेंगे तो अपीयर होने लगेगा तो साइन नेगेटिव ले लेना। जैसे देखिए पहले वाला पकड़ लेते हैं इसको ना, तो देखो है क्या, साइन डिसअपियर का पूछा है, डिसअपियर हो रहा है सो K one directly proportional to the concentration of reactant. तो अगर मान लो आप इसको पकड़ते हो तो रिएक्टेंट ये हो गया ए और एलिमेंट्री है तो ऑर्डर कितना हो गया इसका टू। अब इधर से आ जाओ, <clears throat> डिसअपियर का पूछा है ए के, लेकिन ये अपीयर हो रहा है, उल्टा हो रहा है तो साइन नेगेटिव ले लिया। और इसके लिए अब रिएक्टेंट इस तरह से काम करेगा, तो इसका रेट कांस्टेंट क्या है के टू और concentration of reactant power one, one क्यों, because elementary है। अच्छा रेट ऑफ डिसअपियरेंस, डिसअपियरेंस ना सिर्फ इतना ही होता है, तो ये टू का मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा इधर, तो minus of D A over D T क्या होगा, टू ऑफ के वन ए का square minus two of K two B. अब ऐसा देखो आंसर कहाँ पे है, two of K one minus of two of K two B, तो आंसर कौन सा चला जाएगा अपना, थर्ड आंसर चला जाएगा, थर्ड आंसर चला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। <coughs> ओके, नेक्स्ट देखो, ए दिया है, कोई कॉम्प्लेक्स रिएक्शन है, अब हमें इसका रेट लॉ लिखना है, ठीक है। तो जैसे मान लो पहले ए का पकड़ लेते हैं, ए के लिए ए का आप ऐसा दो कंसंट्रेशन चूज करो जल्दी करने के लिए जिसके सामने बी वाला क्या हो, कांस्टेंट होना चाहिए ना। तो ऐसा कौन सा आएगा जिसके सामने, देखो ये दोनों कांस्टेंट है, ठीक है, तो सीधा सीधा वाला ही ले लेते हैं। आप चाहे तो जैसे देखो ये भी कांस्टेंट है तो आप इसको भी ले सकते हो, ऐसी बात नहीं है। आप या तो इसको चूज करोगे या तो किसको चूज करोगे, इसको चूज कर सकते हो, क्योंकि इसके सामने बी वाला क्या है, कांस्टेंट। अब देखो आप ये डबल हो रहा है कि नहीं हो रहा है, लेकिन रेट की सेहत पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ऐसा कब होगा, rate is directly proportional to A के पावर कितना मैं रखूं, आप हिट एंड ट्रायल भी लगा सकते हैं इसमें, तो जीरो रखना पड़ेगा इस पे। अब आप जैसे मान लो इसके पावर जीरो, आप कुछ भी कंसंट्रेशन चेंज करो रेट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसका मतलब एक ऑर्डर कितना है, जीरो। अब बी वाला देखो, बी का ऐसा दो कंसंट्रेशन चूज करो जिसके सामने ए वाला क्या हो, कांस्टेंट हो। तो जैसे मान लो हमने कोई सीधा सीधा करने के लिए ये वाला ले लिया, देखो ये वाला ले लिया सीधा सीधा करने के लिए, देखो इसके सामने दोनों क्या है, सेम है। आप चाहो तो ये दोनों भी ले सकते हो, आप ये वाला दोनों भी ले सकते हो। तो देखो यहां से यहां क्या हो रहा है, डबल, और यहां से यहां क्या हो रहा है, eight. Rate is directly proportional to the concentration of B power. अब इसको फार्मूला से भी बता देता हूं, एक हिंट एंड ट्रायल बता दिया। पावर मान लेते हैं ऑर्डर क्या है इसका, बी है। अब देखो <clears throat> इसका रेट जो हमने चूज किया है वो कौन सा है, ये वाला है, ये वाला है। रेट पहले पॉइंट वन था, अब कितना हो गया, point eight, point one R one, R one divided by R two equal to B one divided by B two, power उसका ऑर्डर जो हमने माना हुआ है कंसंट्रेशन। तो आर वन ये हो गया, <coughs> R two point eight, B one, B one कितना है, thirty point zero three five divided by point zero seven five, point zero seven point three five, point zero three five divide by point zero seven zero, power कितना हो गया भैया, एन। तो इसको थोड़ा आगे कर लेते हैं। देखो ये वन बाई एट हो जाएगा। वन बाई एट को अपन क्या लिख सकते हैं, वन बाई एट को क्या लिख सकते हैं, one by two the power three. और ये देखो कितना आ रहा है, ये डबल वन बाई टू हो जाएगा। वन बाई टू की पावर कितना हो गया, अगर बेस कॉमन है तो एन पावर भी क्या होते हैं आप कंपेयर कर सकते हो। तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री आ जाएगी। तो ऐसा बी पावर थ्री और A power zero, A power zero का मतलब तो खत्म ही हो गया वन। तो ऐसा आंसर कौन सा है, बी पावर थ्री ए आ जाएगा। इसमें बी पावर थ्री है लेकिन ए पावर वन है, जबकि हमें क्या चाहिए, ए पावर जीरो। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, first. Next question, next question अपना क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन।
क्वेश्चन नंबर 61। अब इसमें लिखा the empty space between the shaded balls and hollow ball as shown. खैर देखो आपको दिख रहा है ना कि 3 ऊपर है और 3 क्या है नीचे। तो जो एम्प्टी स्पेस बना है वो कितने एटम के कोऑर्डिनेशन से बना है? Coordination number of empty space, empty space ये कितना आ रहा है? 6 आ रहा है। कोऑर्डिनेशन नंबर कितना आ रहा है? 6। अच्छा 6 कोऑर्डिनेशन नंबर होता है तो कौन सा होता है void? Octahedral void, octahedral void. Yes, तो आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा? सेकंड आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है क्वेश्चन नंबर 62। तो when an element of group 14 is doped with an element of group 13, तो देखो 14 में, 14 ग्रुप में वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? जैसे कार्बन सिलिकॉन मान लो है तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन 4 हो गए, 4 बॉन्ड बना रखा उसने। अगर इसमें आप 13 ग्रुप ऐड करते हो, जैसे एक हटा दिया और मान लो इसमें बोरॉन ऐड कर दिया, तो बोरॉन में वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं? 3। तो भाई ये जैसे ये 4 बॉन्ड बना रहा था, अब तो ये कितने बॉन्ड बनाएगा? 3 ही बॉन्ड बनाएगा ना, तो एक क्या हो जाएगा? फ्री हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो वहां पे क्या होता है, एक होल क्रिएट हो जाता है, होल क्रिएट हो जाता है, और होल क्रिएट को क्या बोलते हैं? पॉजिटिव चार्ज कंसीडर किया जाता है। ठीक है, तो ऐसे जो सेमीकंडक्टर बनते हैं उसको क्या बोलते हैं? पी टाइप सेमीकंडक्टर। ठीक है, अगर इसी में 15 ग्रुप अगर ऐड कर देते तो 15 ग्रुप में वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं 5, 4 तो बॉन्ड बना लेता है, एक फ्री हो जाता है कि नहीं, तो वो एक इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज की तरह काम करता है, तो उसको बोलते हैं एन टाइप सेमीकंडक्टर। तो अगर 14 में 13 डाल दिया तो चूंकि पॉजिटिव होल्स कंडक्टिंग के लिए पॉजिटिव होल्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं, पी टाइप हो गया। और अगर 14 में 15 ऐड कर दिया तो कंडक्शन के लिए नेगेटिव चार्ज रिस्पॉन्सिबल होते हैं, सो एन टाइप। तो अभी तो खैर 14 में 13 किया है, so answer goes to first. Okay, next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर 63। तो देखो इसमें बोला है कि एफसीसी यूनिट सेल था, if half of the face centred atom are removed, half of the face centre atoms are removed. तो देखो भाई हम जानते हैं परसेंटेज ऑफ वाइड पूछा हुआ है, तो परसेंटेज ऑफ पैकिंग निकाल दें, 100 में से माइनस कर देंगे तो वो परसेंटेज ऑफ वाइड हो जाएगा। परसेंटेज ऑफ वाइड कितना होगा? 100 माइनस परसेंटेज ऑफ पैकिंग।
अब चूँकि अगर एफसीसी होता है तो आपको याद है 74% होता है, लेकिन उसमें एटम भी तो 4 होते हैं ना टोटल, सारे फेस पे होते हैं, सारे कॉर्नर पे होते हैं। अभी हाफ ऑफ द एटम निकाल रखा है आपने, तो Z देखो इसका चेंज हो जाएगा। Z कितना होगा, सारे कॉर्नर पे हैं तो one by eight into eight हो गया, प्लस फेस से 6 फेस होते हैं लेकिन 3 तो निकाल रखे हैं आपने, तो फेस बचे कितने हमारे पास 3, कंट्रीब्यूशन कितना हो वन बाई टू, तो ये हो गया one plus three by two, ये कितना हो गया फाइव बाई टू, Z तो हो गया फाइव बाई टू। तो packing fraction, packing fraction percentage four by three pi r cube into Z कितना हो गया फाइव बाई टू। अब देखो ए क्यूब, ए क्यूब आता है, एफसीसी के लिए ए कितना होता है फोर आर बाई रूट टू, तो रख लो यहाँ पे इंटू हंड्रेड, तो four by three pi r cube into five by two divided by a cube four r by root two, four r by root two का क्यूब इंटू कितना आ जाएगा हंड्रेड। ठीक है, ये पैकिंग फ्रैक्शन आया है, ये आप सॉल्व करोगे तो ये पैकिंग फ्रैक्शन आ जाएगा। और आपसे पूछा है वायर्ड, परसेंटेज ऑफ वायर्ड पूछा है, तो हंड्रेड में से माइनस कर दीजिएगा तो परसेंटेज ऑफ वायर्ड आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 64। तो ये केमिकल काइनेटिक्स है वैसे। फॉर अ केमिकल रिएक्शन दिया हुआ है, the rate of appearance of Z mole per litre per minute दिया हुआ है, पर minute, the rate of disappearance of X, मतलब एक्स का जेड के साथ रिलेशन निकालना है हमें। तो कैसे लिखोगे आप, one by two d x by d t equal to d z by d t, ये हो गया। अब देखो z का दिया हुआ है, ये दिया हुआ है 0.05। अब आपसे पूछ रहा है कि x का डिसअपीयरेंस बताना है, डिसअपीयरेंस तो सिर्फ इतना ही होगा, तो minus of d x over d t equal to, ये टू का मल्टीप्लाई कर दो, two into zero point zero five, तो ये आ जाएगा पॉइंट वन। ये क्या आएगा, mole per litre per minute, per minute है। अब देखो पर लीटर पर मिनट में ये आंसर आया है, नहीं आया, ये नहीं आया। अब देखो कुछ आवर्स में भी आंसर दिए हुए हैं, तो भाई पर मिनट, एक मिनट का रेट ऑफ डिसअपीयरेंस कितना है, पॉइंट वन, तो वन आवर पर आवर मतलब सिक्सटी मिनट, तो सिक्सटी मिनट का कितना होगा, सिक्सटी मिनट का कितना होगा, जीरो पॉइंट वन इंटू सिक्सटी, तो कितना आ गया six mole per litre per hour. अब ऐसा कोई आंसर है, देखो आंसर नंबर थर्ड।
ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 65, 65 देखो ये लिखा हुआ है टू डायमेंशनल, पहले तो है टू डायमेंशनल स्क्वायर है, square closed packing, two dimensional square closed packing. तो देखो इसमें टू डायमेंशन, अब जाकर पैकिंग फ्रैक्शन आपको निकालना है, तो पैकिंग फ्रैक्शन, अब टू डायमेंशन है तो भैया ऐसे तो होता है, आपने देखोगे एनसीईआरटी में लिखा होगा वो सब थ्री डायमेंशन के लिए, volume of atom into Z divide by volume of cube, देखो क्योंकि वो थ्री डायमेंशन होता है, थ्री डायमेंशन का वॉल्यूम आएगा। अब ये टू डायमेंशन है तो उसका क्या आएगा, एरिया आ जाएगा। तो एरिया ऑफ, अब, अब ये, अब ये स्फीयर की तरह, स्फीयर थ्री डायमेंशन होता है, तो अब ये सर्कल की तरह काम करेंगे ना, क्योंकि टू डायमेंशन है, तो सर्कल का एरिया कितना होगा, pi r square into Z. अब जेड देखो ये पूरा अंदर है तो वन हो गया, ये वन हो गया पूरा। अब देखो इसका कितना पार्ट, इसका कितना पार्ट अंदर है, वन बाई फोर पार्ट, तो one by four, one by four, one by four, one by four, ये मिला के वन हो गया और ये वन और हो गया, तो जेड की वैल्यू कितनी हो गई, टू, डिवाइड बाई स्क्वायर है तो एरिया ऑफ स्क्वायर कितना होता है, ए स्क्वायर। अब हमें ए की वैल्यू देखो, यहाँ क्लोजेस्ट डिस्टेंस से निकालो यहाँ से, तो ये कितना हो जाएगा, आर प्लस आर, मतलब टू आर इक्वल टू कितना आ जाएगा, पूरा डिस्टेंस कितना होता है रूट टू ए, तो आधा कितना हो जाएगा root two A by two. So A की वैल्यू कितनी आ जाएगी, four R by root two. इसको यहाँ चिपकाओ, अच्छा परसेंटेज में है तो इसमें मल्टीप्लाई बाई क्या कर दो, हंड्रेड परसेंटेज पैकिंग फ्रैक्शन, तो ये आ जाएगा pi r square into two divided by four R by root two का स्क्वायर। ये आ जाता है पाई बाई <coughs> पाई बाई, इसको सॉल्व कर लो, ये सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, 78% के आसपास आता है, अप्रोक्सीमेटली 78.5 अप्रोक्सीमेटली। तो आप इसको सॉल्व करके निकाल सकते हैं, इजी सा है। तो ध्यान आपको कहां पे रखना था ये कि टू डायमेंशन है तो उसका वॉल्यूम नहीं आएगा, उसका क्या आएगा, एरिया आएगा। तो area of circle divide by area of square, square है ना, अगर वही थ्री डायमेंशन होता है तो volume of atom divide by volume of total volume, that is, तो आंसर कौन सा हमारा चला जाएगा, फोर्थ आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब देखो, देखा लिखा है कि एक फेस सेंटर लैटिस है, X and Y, X atom है present at corners, X corner पे है, अरे यार एक्स कॉर्नर पे है, कॉर्नर पे, और वाई एटम है फेस पर, वाई है फेस पर। अब आगे देखते हैं centre, then the formula of compound would be if one of the X atom from the corner is replaced by Z. आठ कॉर्नर होते हैं, एक कॉर्नर का एटम जेड डाल दिया तो बचे कॉर्नर कितने हैं, एट, अरे सॉरी बचे कॉर्नर कितने हैं, सेवन। एक कॉर्नर कहां पे है, एक कॉर्नर का एटम, एक कॉर्नर पे कौन सा एटम चला गया है, जेड चला गया है। तो एट कॉर्नर्स होते हैं, तो सात सेवन कॉर्नर्स पे क्या है एक्स, एक कॉर्नर पे क्या है जेड, और ये फेस अपना पूरा पूरा। अब आप जानते हो सात कॉर्नर पर रखा है और कंट्रीब्यूशन कितना होता है वन बाई एट का। फेस वाई पे, वाई पूरा फेस पे है तो वन बाई टू का कंट्रीब्यूशन है, फेस कितने होते हैं सिक्स, जेड कॉर्नर पर ही है, एक ही है तो एक हो गया और कंट्रीब्यूशन कितना है वन बाई एट। इसको जरा एट से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, देखो सेवन ट्वेंटी फोर, हाँ थ्री हो जाएगा ना ये ट्वेंटी फोर और ये वन होगा, मतलब X seven Y twenty four Z one, X seven Y twenty four Z one, X seven Y twenty four, X seven Y twenty four Z one, ठीक है। तो आंसर कौन सा चला जाएगा अपना, <clears throat> सेकंड आंसर चला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं भाई। ओके, तो ये दोस्तों था हमारा पूरा फिजिकल Chemistry का पार्ट। यस, बाकी जो ऑर्गेनिक है या इनऑर्गेनिक है वो आपको दूसरे सर, तो जितना भी क्वेश्चन था पूरा एनसीईआरटी से बेसिक लेवल पे बनाया गया था, ठीक है। थोड़ा थोड़ा उसमें आपको ध्यान देना था। उम्मीद करता हूँ काफी अच्छा पेपर हुआ होगा आपका। मिलते हैं फिर next time, thank you very much.
जय हिंद एंड जय CLC दोस्तों। इस बार एक अद्भुत मौका CLC के द्वारा आपको दिया जा रहा है, बेहतर स्कॉलरशिप जीतने का मौका और उससे अपने भविष्य संवारने का मौका। हम चलते हैं ऑर्गेनिक Chemistry की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 67। H plus, H plus ले जाएं किसके पास, एक बार बात करते हैं, ठीक है। H plus twelfth का चैप्टर है, अल्कोहल का बात है। H plus ले गए किसके पास, OH के पास। देखना बेटा, H plus कहां जाएगा, OH के पास, और यहां क्या बनेगा देखना इधर, double bond O, OH two plus, और यहां क्या हो गया CH3। ठीक है डियर, अब देखो क्या होगा, यहां से H2O निकल जाएगा, अच्छा लिविंग ग्रुप है तो ये हो गया डबल बॉन्ड और यहां हो गया CH3 plus. और ये क्या फॉलो करता है, सेटजेफ रूल। आपको सेटजेफ रूल पता है, डबल बॉन्ड के अक्रॉस मोर एल्किल ग्रुप, आप प्लस H H यहां से भी निकाल सकते हो, डबल बॉन्ड यहां भी आ सकता है, ये भी आंसर हो सकता है, लेकिन प्लस H और H यहां से निकालोगे तो एक एक बेहतर रिजल्ट आएगा आपके सामने CH3। तो आंसर कौन सा हो जाएगा बेटा आपका 3। क्यों? क्योंकि यहां डबल सिंगल डबल रेजोनेंस और Saytzeff rule more alkyl group across double bond और रेजोनेंस हो रहा है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा 3। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 68 पीकेबी का ऑर्डर पूछ रहा है, करेक्ट पीकेबी ऑर्डर। पीकेबी मतलब आपको बेसिसिटी का क्या करना है, रिवर्स, उल्टा। तो एक बात याद करो, CH3 का केस होता है तो क्या होता है, स्पटना।
मतलब इसमें जो बेसिसिटी का ऑर्डर होगा, बेसिसिटी वो होगा सेकेंडरी ये वाला, प्राइमरी ये वाला, टर्सरी अमोनिया, स्पटना अमोनिया, फिर एनिलीन। तो ये सबसे फर्स्ट नंबर पे सेकेंडरी, प्राइमरी, टर्सरी, अमोनिया, ये फोर्थ। ये किसका है? बेसिसिटी का। इसका उल्टा करेंगे तो फोर टू वन थ्री आना चाहिए, जो कि नहीं है। इधर आ जाओ, इसके बारे में बात करें, देख लो, इसके बारे में बात करें, इसके बारे में बात करें, इसमें आएगा इस्टपना एस सेकेंडरी, ये वाला फर्स्ट नंबर, टर्सरी, प्राइमरी, इस्टपना, अमोनिया, एनिलीन। ये आपको जब आप को याद करने के लिए सी एच थ्री केस में स्पटना secondary primary tertiary ammonia aniline, स्टपना secondary tertiary primary, मतलब अब इसका उल्टा कर दो तो अमोनिया सही है, अमोनिया सही है, ये तो है नहीं एनिलीन इसमें, खत्म करो, अमोनिया फिर प्राइमरी टर्सरी, इसका उल्टा किया तो ये आंसर हो गया आपका 68 का आंसर हो गया सेकंड, मिल गया आंसर। यहां देखो रेजोनेंस बेसिसिटी को क्या करता है, कम करता है, यहां रेजोनेंस हो गया तो बेसिसिटी कम हो गई, तो पी के भी पूछा है ना, तो इसका ऑर्डर ये अधिक होना चाहिए। यहां इसकी बेसिसिटी अधिक है, ये बेसिक अधिक है, मतलब पी के भी ऐसे होना चाहिए। तो आंसर इसका 68 का क्या हो गया, सेकंड। वीडियो पॉज करके एक बार दोबारा देख लेना बेटा, ठीक है। 69, how many optical active, ध्यान से देखना, हम एक बार अलग अलग बना रहे हैं, एक बार इंग्लिश में देख लो। यहां सीएल बनाया, देखना बेटा, यहां सीएल बनाया, ये कायरल हुआ तो दो यहां से हो गया, और एक बार सीएल यहां बनाया, देखना दो यहां से हो गया, यहां करोगे तो एक ही बनेगा, देख लो, देख लो, यहां करोगे तो ये कायरल की बात है ना, एच यहां पे ऑप्टिकल एक्टिव की बात कर रहा है, ऑप्टिकल एक्टिव की बात कर रहा है, तो एक तो इधर देख लिया तो दो दो चार हो गया, एक ये देखो one two three four five six seven eight nine, एक यहां सीएल लगाओ, एक ये भी कायरल हो गया, तो दो इसके, दो इसके, दो इसके, कितने हो गए टोटल सिक्स, तो आंसर क्या हो गया फोर। ठीक है, मैक्सिमम को अपने आंसर दे दिया, तो यहां एक लगा दिया, एक और उसके आगे आओगे ना बेटा तो ये सेम ही है, जैसे सीएल लगाओगे तो इधर इधर दोनों तरफ सेम आएगा। हमें तो क्या पूछा है, ऑप्टिकल एक्टिव प्रोडक्ट, बोलो, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, तो सिक्स आंसर आ गया इसका।
Seventy, which of the given, uh, following stability order is correct? Correct stability order की बात करी गई है। हमने, uh, रेजोनेंस स्टेबिलिटी रूल बात करी है अपनों ने कि, uh, पहले जिस पर कोई चार्ज नहीं हो सबसे अधिक stable, if more electronegative atom has negative charge, फिर, uh, charge separation decrease stability. But सब रूल बेकार है अगर ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। डियर यहां सिक्स इलेक्ट्रॉन, यहां देखना यहां कितने इलेक्ट्रॉन, सिक्स इलेक्ट्रॉन, ऑक्टेट इनकम्प्लीट, ये अधिक स्टेबल होना चाहिए। यहां सिक्स इलेक्ट्रॉन ऑक्टेट, ये अधिक स्टेबल होना चाहिए। और यहां तो क्या है, बैक बॉन्डिंग, कार क्लोरीन में वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है, negative charge vacant D orbital में जाएगा तो यहां पे बैक बॉन्डिंग हो जाएगी, बीबी बोलो, क्लोरीन के बगल में negative charge, BB back bonding, तो ये अधिक स्टेबल। यहां ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, सिक्स इलेक्ट्रॉन, तुम्हें दिखता होगा कि सर आपने बताया था कि मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे नेगेटिव चार्ज कंपाउंड की स्टेबिलिटी को बढ़ाता है, लेकिन बेटा यहाँ ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, इसलिए this is correct answer. Octet incomplete है तो सब रूल इनवैलिड, सब रूल बेकार। ठीक है बेटा, तो फर्स्ट is correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सेवेंटी वन, सेवेंटी वन नंबरिंग कर दो पहले, इसकी नंबरिंग करो, सिंपल सा क्वेश्चन है। One two three four five six seven eight nine ten, दस कार्बन होने चाहिए। डेका तीनों में है भाई, डेका ये तो कैंसिल हो गया, डेका तीनों में है। One two three four five six seven पे क्या लगा है, इथाइल, तो seven ethyl two four six two four five six two four five six tetra methyl seven ethyl deca seven two four five six tetra methyl deca one eight one eight diene, मतलब करेक्ट आंसर इज सेकंड। बोलो नंबरिंग कर ली, जो चीज बात है उसको देख ली। ठीक है, सेवेंटी टू पे चलते हैं। सेवेंटी टू कौन सा एक कायरल, एक कायरल, सुनो इसी को घुमा के देखो, जो जिस पर सेट हो जाए, देखो ऐसे घुमा के देखा ये चीज है, अगर ये ऐसे घुमाया, ये इस पर सेट, ये इस पर सेट, तो वो एक कायरल हो गया। इसको देखो घुमाओ, ऐसे पकड़ो, देखना बेटा, इसको ऐसे पकड़ा, सी एस थ्री के ऊपर सी एस थ्री, हम्म, हाँ ये आ गया सी एस थ्री के ऊपर सी एस थ्री, एच के ऊपर एच, सी एल के ऊपर सी एल, तो ये क्या हो गया एक कायरल। यहां घुमाओ, यहां घुमाया, देखो कोई घुमा के देखो इधर, ये तो है नहीं। सी एस थ्री के ऊपर सी एस थ्री ले आए तो एच के ऊपर सी एल आ जाएगा, और ऐसे घुमाओगे तो इधर देखो सी एस थ्री के ऊपर सी एस थ्री तो एच, ऐसे तो घुमाया, सी एस थ्री के ऊपर सी एस थ्री तो ऐसे किया, सी एस थ्री नीचे आया तो एच के ऊपर एच, ओ एच के ऊपर सी एस थ्री, ये क्या हो गया कायरल। इसको घुमाया सी ओ एच के ऊपर सी एल, एच के ऊपर क्या आ जाएगा ओ एच, तो ये क्या हो गया कायरल। तो ऐसा घुमाया जिसको जो घुमाने के बाद वही चीज आ गया, जैसे फर्स्ट ऑप्शन है, देखो घुमाया वही चीज आ गया, तो ये क्या हो गया ए कायरल, ठीक है ना। ना आए तो क्या होगा कायरल, ठीक है। तो आंसर is first, बोलो first is the correct answer, ठीक है। 73, ध्यान से देखो, 73 क्या पूछा आपको, the correct relationship among the following, ठीक है बेटा, correct relationship among the following. आपको पहला और दूसरा देखना है, पहले दूसरे की बात करिए, ध्यान सुनो। हम एल्किल ग्रुप को चाहे जैसे वैसे चेंज करें, बस ख्याल इस बात करें कहीं फंक्शनल ग्रुप चेंज ना हो जाए। यहां क्या है एस्टर, यहां क्या है एस्टर, इधर उधर किया, यहां भी क्या है एस्टर, यहां बस शर्ते मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम। आप गिन लो एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह, कार्बन सेम है तो ये क्या हो जाएगा मेटामेरिज्म। इधर दे सेकेंड एंड थर्ड, हम एल्किल ग्रुप को चेंज करें, पहले भी एस्टर है आज भी एस्टर है, तो ये क्या हो जाएगा मेटामेरिज्म। हम एल्किल ग्रुप को चाहे जैसे वैसे चेंज करें, इधर उधर कुछ भी करो, बस ख्याल इस बात का रहे कि कहीं फंक्शनल ग्रुप चेंज ना हो जाए, वही क्या हो जाएगा मेटामेरिज्म, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया इसका सेकेंड। 74, एक शानदार सा question, which among the following are not correctly matched, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, एक रिंग है एक चेन है, डीयू सेम, इसमें डीयू कितना है 4, ठीक है, इसमें डीयू 4, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, दोनों में डीयू सेम, एक दो तीन चार, डीयू 4, ये रिंग चेन हो गया, सही है, not correctly. ये बाबू ये क्या है, OH किससे अटैच है, CH2 से, अल्कोहल हो गया, OH किससे है, बेंजीन से, तो ये क्या हो गया फंक्शनल आइसोमेरिज्म, ये क्या हो गया फंक्शनल। और इसकी बात, इसकी बात नंबरिंग 1 2, हम्म ठीक है, इसकी बात one two three four five, one two three four, root chain same, chain isomerism सही है, ये भी फंक्शनल आइसोमेरिज्म एस्टर है, यहाँ इपॉक्सी टाइप का मामला आ गया, ईथर टाइप का मामला आ गया इसमें, तो ये क्या हो गया फंक्शनल कार्बन देख लो, एक दो तीन, ए एक दो तीन, सही है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, तो आंसर इसमें कौन सा गया, second. Second is the correct answer, second is the correct answer, set है। नेक्स्ट चलते हैं, आते हैं 74 हो गया, 74 में second is the correct answer बेटा, ठीक है। आते हैं 75, हम्म, correct order of acidic strength, ortho effect पता है, बेंजोइक एसिड के ऑर्थो पर कोई ग्रुप लगा है उसी की एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे अधिक, तो सबसे अधिक तो कौन हो गया, फर्स्ट, सबसे अधिक फर्स्ट, क्योंकि दोनों तरफ क्या है NO2। उसके बाद से ऑर्थो यहां भी है और यहां भी है, लेकिन यहां क्या लग गया, माइनस एम। फर्स्ट के बाद क्या आ गया, थर्ड, थर्ड के बाद सेकंड, और फिर ये फोर्थ, क्योंकि यहां कोई ऑर्थो इफेक्ट नहीं है, तो फर्स्ट थर्ड सेकंड फोर्थ, बोलो सही है, clear. Ortho effect, benzoic acid के ऑर्थो पर कोई ग्रुप लगा हो उसकी बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो आंसर क्या हो गया आपका, फर्स्ट थर्ड सेकंड फोर्थ, कौन सा आ गया, सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं, मौका है इसको आपको भुनाना है बेटा, चीजें बहुत सिंपल सी है, CLC के साथ जुड़ने का मौका, उसको आप देखिए। यहां देखो COH सिंपल क्या हो गया, COOK, COOK, निकाला फ्री रेडिकल, निकाला फ्री रेडिकल, बोलो। अब ये क्या है, GI शो करेगा, सिस एंड ट्रांस शो करेगा, कौन सा होगा, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। कौन सी जानते हो, कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस, कौन सी है, कोल्बे इलेक्ट्रोलिसिस। निकाला फ्री रेडिकल बनाया, फ्री रेडिकल डबल बॉन्ड आ गया, तो 76 का आंसर आपका हो गया फर्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट चलें 77, 3 मिथाइल 2 पेंटीन HOCl। HOCl कैसे ब्रेक होता है, पहली बात तो यही आपको ध्यान रखनी, यही अपने आप में एक बहुत बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। HOCl break होता है HO minus Cl plus, 3 methyl एक दो तीन चार पांच, H O C L, H O minus C L plus, तो मार्कोनिकॉफ के नियम का फॉलो करता है ये, तो यहाँ क्या हो जाएगा, ओ एच माइनस यहां जाएगा और सी एल यहां जाएगा। आंसर इसमें देख लो कौन सा होगा, H O minus C L plus. इसके आगे करना पड़ेगा इसको, फोर्थ ऑप्शन ये है। हम्म, अच्छा वन टू थ्री फोर ऐसे दे रखा है, ठीक है। तो H O minus C L plus, तो यही तो हमने लिखा था, देखो C S three C S two C C S three double bond C H C S three H O minus C L plus, तो ये यहां आ गया और ये यहां आ गया, तो आंसर कौन सा हो गया, fourth is the correct answer. ठीक, ये JEE में शुरुआती 2003 4 5 में लगातार क्वेश्चन। पहला काम HOCl कैसे टूटता है, तो HO minus C L plus. पहली काम मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो करता है, पहले स्ट्रक्चर लिखा थ्री मिथाइल टू पेंटीन, सीधे मार्कोनिकॉफ लगा दिया, इसमें कोई रीअरेंजमेंट नहीं होगा। ठीक है बेटा, बात समझ रहे हो, वीडियो पॉज करके एक बार को देख लेना बाबू, ठीक है ना। H O minus C L plus, negative part double, Markovnikov क्या होता है, निगेटिव पार्ट डबल बॉन्ड के क्रॉस वहां जाएगा जहां हाइड्रोजन के नंबर कम होंगे। सीधे काम कर लोगे। हम्म 78 HBr के साथ रिएक्टिविटी का ऑर्डर है, electrophilic addition directly proportional to stability of carbocation, directly proportional to stability of carbocation. यहां लोन पेयर, बगल में क्या हो गया, positive charge, BB back bonding, इसलिए correct answer is second. Double bond के पास अगर प्लस चार्ज बन रहा है और उसके बगल में लोन पेयर है तो क्या आ जाएगी, बीबी, तो ये कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा, सेकंड करेक्ट आंसर होगा। कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कौन सा, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, इलेक्ट्रॉन्स नहीं योगात्मक अभिक्रिया। नेक्स्ट चलते हैं बात को 79, 79 पहले तो इसको अपने ये हटा देते हैं, हम्म ये हटा देते हैं काम, ठीक है ना, पेपर में आपके यही था। मेथनॉल, ये rank the following correct और रिएक्टिविटी विथ मेथेनॉल, कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी, लिविंग ग्रुप, यहां प्लस चार्ज ये है नहीं, ये तो हटा दो, प्लस चार्ज ये निकल नहीं सकता, यहां प्लस चार्ज। बोलो बोलो भाई, तो सबसे अच्छा कौन होगा, सबसे ज्यादा थ्री डिग्री, तो वन हो गया, वन के बाद फोर, फोर के बाद टू, फिर थ्री, ठीक है। ये टू डिग्री और बी आर से नहीं निकाल सकते, बी आर से बेंजीन से अगर बी आर अटैच है तो कभी निकाल नहीं सकते, क्योंकि कार्बन और ब्रोमीन के बीच में क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड करेक्टर, नहीं निकाल सकते, इसलिए आंसर क्या हो गया, one four one four one four, फिर टू, फिर three, three degree two degree. I B R में क्यों कंपेयर किया, इसको हटा दिया हमने, ये नहीं है उसमें पेपर में, तो ये आई हटाया, प्लस चार्ज, लिविंग ग्रुप अच्छा है इसलिए आई से बी आर अच्छा हो गया, आई वाला अच्छा हो गया। फिर सेकंड और बेंजीन से निकाल नहीं सकते, तो आंसर वन फोर टू थ्री कौन सा हुआ, one four two three, one four two three, third answer, third answer is correct. ठीक है बेटा, बातों को एकदम आराम से, कोई जल्दीबाजी नहीं है, क्लियर वीडियो पॉज करके आराम से देख सकते हो। यहां देखो किस, which alkyl bromide will yield three methyl one hexene as a major product upon treatment with potassium tertiary butoxide in tertiary butyl alcohol. Bulky group है, क्या देगा, एसिडिक हाइड्रोजन, एसिडिक हाइड्रोजन मतलब यहां से आपको क्या निकालना है, एसिडिक हाइड्रोजन निकालना है। यहां देखो है नहीं, है नहीं, है नहीं, यहां एसिडिक हाइड्रोजन निकालोगे, ये इसको देगा, ये बाहर, तो टर्सरी इससे बन जाएगा ये बात जो बनी है three methyl one two three four five six, three methyl one hexene. तो आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। बोलो बेटा, ठीक है, कूल होके काम करना है, जिंदगी अभी आगे भी है, बहुत सारे मौके मिलेंगे, मौका मिला है फिर आगे मिलेंगे, खूब अच्छे से काम करते रहो, ठीक है। AgNO3 के साथ reactivity, AgNO3 aromatic, non aromatic, anti aromatic. बेटा ये निकाला प्लस चार, ये निकाला प्लस चार, ये निकाला प्लस चार, ये निकाला प्लस चार, ये हो गया आपका एरोमेटिक। ये दोनों नॉन एरोमेटिक है, लेकिन इसमें नॉन एरोमेटिक प्लस रेजोनेंस, ये सिंपल नॉन एरोमेटिक, और ये बेटा क्या है, एंटी एरोमेटिक, तो एंटी एरोमेटिक तो सबसे लास्ट में है, तो आंसर क्या हो गया, फर्स्ट, फिर फोर, फिर सेकंड, फिर थर्ड। कौन सा हो गया, first, four, second, third. Correct answer is third, 81 is the third answer. बोलो बेटा, ठीक है।
नायलॉन सिक्स, एक लास्ट में तीन चैप्टर उससे एक क्वेश्चन आता है इसलिए डाला गया है। नायलॉन सिक्स का मोनोमर है कैप्रोलैक्टम। नायलॉन सिक्स याद है, मोनोमर है कैप्रोलैक्टम, एनएच कैप्रोलैक्टम, ये हो गया आंसर। 82 का करेक्ट आंसर is third. ठीक है, इसको ध्यान रखना है। पॉलीमर का क्वेश्चन है, सिंपल सा काम है, आता है बहुत बार। ऑर्गेनिक का लास्ट क्वेश्चन है बेटा, CLC जुड़ने का मौका है, मिलना है, आओगे तो मुलाकात होगी। खैर आयोडोफॉर्म टेस्ट एक ट्रिक टेक्निक कौन सा होगा बेटा, ध्यान रखना। कुछ चीजें सीख लो, कोई नहीं पेपर आया नहीं आया, सभी कर लिया, कुछ रह गया, उससे कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको कॉन्सेप्ट कुछ भी एक चीज इसमें सीख गए तो बहुत है। आयोडोफॉर्म टेस्ट कौन देगा? C S three C H O H, ये ग्रुप हो, अभी फिलहाल के लिए बता रहे हैं, या C S three C O group है तो एनसीईआरटी का। और भी बहुत सारी चीजें बतानी है इसमें, मिलोगे तो बताएंगे। लेकिन सी एस थ्री ये ग्रुप आपके एनसीईआरटी का है, ये मामला एनसीईआरटी का है, इतना तो आपको ध्यान रखना है। किसी भी ग्रुप में ये ग्रुप है तो वो क्या देगा? आयोडोफॉर्म टेस्ट। इसमें है नहीं तो ये नहीं देगा, इसमें है नहीं ये नहीं देगा। इसको हम खोल के देख लें, C S three C H O H H, ये आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा। करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? थर्ड। बोलो, ठीक है, ठीक है। 82 क्वेश्चन कर लिया था, हो गया, बोलो। तो काम इसमें सिंपल सा है, 82, 83 तक काम ऑर्गेनिक का है। कूल रहो, आराम से काम करो, कोई टेंशन की बात नहीं है। बहुत सारे मौके हैं, बहुत सारे आप पे आगे लाइन बनेंगी, रेखाएं आएंगी जिस पे आप सीधे चलते चले जाओगे और आपको आपको मंजिल मिलेंगी। ठीक है, इसी के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपने टेस्ट दिया, आपने अच्छा किया, इसलिए thank you, best of luck, जय CLC.
हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका CLC में, स्वागत है आपका CLC के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं Navratan Jangid, team chemistry team CLC। आज अपन बात करने जा रहे हैं DTSE video solution में district level talent search exam, जिसके अंदर आपने अगर अच्छा परफॉर्म किया है तो CLC आपका सहयोग करती है, और CLC में अगर सही भाव से आता है तो हर स्टूडेंट को, हर पढ़ने वाले स्टूडेंट को सहयोग मिलता है। अपन Chemistry में इनऑर्गेनिक पार्ट का सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। उम्मीद है आपका पेपर बहुत ही अच्छा गया होगा, और अगर कोई क्वेश्चन आपका गलत हुआ है तो उन कंसेप्ट्स को अपन समझते हैं सॉल्यूशन के माध्यम से।
तो इनऑर्गेनिक Chemistry के क्वेश्चन आपके स्टार्ट होते हैं क्वेश्चन नंबर 84 से, और फर्स्ट क्वेश्चन अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है I three plus and I three minus have same, ठीक है ना। अपने को दो स्पीसीज अपने को दे रखी है, I three minus and I three plus. I three minus and I three plus की अगर अपन बात करें तो स्टूडेंट्स, अगर अपन बात करने तो अगर अपन आई टू सॉलिड के बारे में बात करें, आई टू सॉलिड, तो आई टू सॉलिड जो है वो सॉलिड स्टेट के अंदर आयन रखता है आई थ्री प्लस और आई थ्री माइनस, ठीक है ना। अब ये स्पीसीज बनती कैसे हैं, इनको अपन बोलते हैं पॉलीहेलाइड, पॉलीहेलाइड स्पीसीज। आप जानते हैं स्टूडेंट्स कि आयोडीन के पास में वैकेंट ऑर्बिटल है और यहां पर ये अपने पास आयोडीन प्लस है, ठीक है ना। तो आप ये कह सकते हैं कि इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेवन होते हैं, तो यहाँ पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने बचे हैं बोलो, यहाँ पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके पास कितने बचे हैं, छह। और इसके पास अभी वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं इस आयोडीन के पास में, इस आयोडीन के पास में तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। ये अपना एक लोन पेयर जो है वो इसको डोनेट करेगा और डोनेट करेगा तो स्पीसीज कैसी बनेगी, I three plus. इसके पास total number of lone pair कितने स्टूडेंट्स, यहाँ पर तीन लोन पेयर हैं, तीन लोन पेयर यहाँ पर है और दो लोन पेयर यहाँ पर है। तो total number of lone pair कितने हो गए स्टूडेंट्स, एट लोन पेयर्स यहाँ पर प्रेजेंट है। कौन सी स्पीसीज के अंदर, I three plus के अंदर। अगर अपन हाइब्रिडाइजेशन की बात करें, संकरण की अगर अपन बात करें तो स्टूडेंट्स जो सेंट्रल एटम है इसके पास दो बॉन्ड पेयर और दो क्या है, लोन पेयर। अगर दो बॉन्ड पेयर है और दो क्या है, लोन पेयर, तो हाइब्रिडाइजेशन स्टेरिक नंबर कितना हो गया, फोर। हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होगा, S P three. S P three hybridization की फंडामेंटल बेसिक ज्योमेट्री क्या होती है, टेट्राहेड्रल। बट यहाँ पर लोन पेयर दो प्रेजेंट है तो यहाँ पर ज्योमेट्री कैसी होगी इसकी, बैंड ज्योमेट्री होगी, वी शेप ज्योमेट्री होगी, या फिर अपन एंगुलर ज्योमेट्री यहाँ पर कह सकते हैं। इसी प्रकार से स्टूडेंट्स अपन बात करने जा रहे हैं आई थ्री माइनस स्पीसीज की। अगर अपन आई थ्री माइनस स्पीसीज की अपन स्टूडेंट्स बात करें तो अपने पास ये आयोडीन का मॉलिक्यूल है, ठीक है ना, और ये अपने पास आई माइनस है। स्टूडेंट्स इसके पास में तीन लोन पेयर है और इस आयोडीन के पास में भी कितने लोन पेयर है, तीन लोन पेयर, ठीक है ना। इसके पास में छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन अपन इस टाइप से बना दिए, वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके पास सात है, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास क्या है, एक्स्ट्रा। ये लोन पेयर स्टूडेंट्स ये इसको डोनेट करेगा इसके वैकेंट डी ऑर्बिटल में, और वैकेंट डी ऑर्बिटल में डोनेट करने से स्पीसीज कौन सी बनेगी, आई थ्री माइनस। अब आप कह सकते हैं स्टूडेंट सेंट्रल एटम का हाइब्रिडाइजेशन अगर अपने को देखना है तो यहाँ पर केस कैसा बन रहा है, तीन तो लोन पेयर है और दो क्या है, बॉन्ड पेयर। स्टेरिक नंबर यहाँ पर फाइव आ रहा है, हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होगा, एस पी थ्री डी। और एस पी थ्री डी की फंडामेंटल ज्योमेट्री होती है trigonal bipyramidal. But students lone pair को अपन कहाँ रखेंगे, लोन पेयर को अपन इक्वेटोरियल पोजीशन पे रखेंगे। इक्वेटोरियल पोजीशन पर यदि अपन स्टूडेंट्स लोन पेयर को रखेंगे तो लोन पेयर तो आप जानते हैं स्टूडेंट्स ज्योमेट्री का फॉर्मेशन नहीं करेंगे। एग्जैक्टली यहाँ पर आयोडीन कहां पर प्रेजेंट होगा, यहाँ पर एक्सियल बॉन्ड पर। तो ज्योमेट्री कैसी आएगी, यहाँ पर लीनियर आएगी स्टूडेंट्स।
तो अब अपन अपना क्वेश्चन देखते हैं कि I three plus और I three minus क्या ज्योमेट्री यहाँ पर सेम है क्या स्टूडेंट्स? ज्योमेट्री I three plus की तो कैसी है, बेंट ज्योमेट्री है, और I three minus की कैसी है, linear. Number of lone pairs की बात करें स्टूडेंट्स तो यहाँ पर लोन पेयर कितने हो गए total, eight lone pair are present. और यहाँ पर total number of lone pairs की बात करें अपन तो यहाँ पर कितने आ रहे हैं, नाइन लोन पेयर आ रहे हैं। क्लियर है? तो आप ये कह सकते हो नंबर ऑफ लोन पेयर में भी कोई सिमिलरिटी नहीं है। अब अपन बात करते हैं बॉन्ड एंगल की। तो अपन जानते हैं कि स्टूडेंट्स ये तो बेंट ज्योमेट्री है और यहाँ पर कौन सी ज्योमेट्री है, लीनियर। तो बॉन्ड एंगल भी क्या होगा, डिफरेंट, कोई सिमिलरिटी बॉन्ड एंगल में नहीं होगी। इसका मतलब स्टूडेंट्स आंसर आपका कौन सा जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आपका जाएगा। उम्मीद आपने क्वेश्चन सही किया होगा। अपन नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर 85, 85 क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। इसके अंदर अपने को पूछा गया है copper sulphate, copper sulphate pentahydrate compound के बारे में अपने से बात कर रहा है। तो स्टूडेंट्स ये ऐसा कंपाउंड है जिसके अंदर सभी टाइप के बॉन्ड आपको मिल जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अपन copper sulphate, copper sulphate dot five H two O जो है इसको स्टूडेंट्स अपन इस टाइप से लिख सकते हैं कि कॉपर एच टू ओ का होल फोर, ठीक है ना, और यहाँ पर अपन स्टूडेंट्स एस ओ फोर और एक मॉलिक्यूल वाटर का अपन इस टाइप से लिख सकते हैं। इस कंपाउंड को मैंने इस, इसलिए ऐसे लिखा है स्टूडेंट्स क्योंकि आप जानते हैं कि इसमें कॉपर जो है वो वैकेंट डी ऑर्बिटल रखता है, वो वैकेंट ऑर्बिटल्स रखता है, तो एच टू एक लोन पेयर डोनर का काम करता है, तो लिगेंड के रूप में ये यूज यहाँ पर होगा। तो बेसिकली स्टूडेंट्स यहाँ पर कॉपर प्लस टू जो है उसको एच टू ओ जो है वो लोन पेयर देगा। एच टू ओ क्या देगा, लोन पेयर। आपने कोऑर्डिनेशन Chemistry में पढ़ा होगा लिगेंड्स के बारे में, सेंट्रल मेटल आयन के बारे में, तो यहाँ पर ये लोन पेयर देगा। तो इस प्रकार से ये एंटिटी का फॉर्मेशन हुआ है सी यू एस, है ना, सी यू एस टू का होल फोर प्लस टू। अगर अपन स्टूडेंट बात करें यहाँ पर एस ओ फोर माइनस टू की, तो अपन जानते हैं स्टूडेंट कि यहाँ पर आयोनिक बॉन्ड होगा। इन दोनों के बीच में कौन सा बॉन्ड होगा स्टूडेंट्स, क्योंकि एग्जैक्टली यहाँ पर ये चार्ज बाहर क्या आ रहा है, बाहर चार्ज कितना आ रहा है, प्लस फोर, तो यहाँ पर ये कैटायनिक एंटिटी हो गई और ये क्या हो गई, एनायनिक एंटिटी। इन दोनों के बीच में कौन सा फोर्स होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होगा, आयोनिक बॉन्ड यहाँ पर प्रेजेंट होगा। और यहाँ पर स्टूडेंट्स अगर अपन वाटर मॉलिक्यूल जो मैंने एक एक्स्ट्रा लिखा है वो वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डेड से हाइड्रोजन बॉन्डेड होगा, और हाइड्रोजन बॉन्डेड होगा इसका मतलब ये हुआ कि आप ये कह पा रहे हैं कि यहाँ पर आयोनिक बॉन्ड भी प्रेजेंट है, यहाँ पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी प्रेजेंट है और यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्ड भी प्रेजेंट है। तो आपको क्वेश्चन में क्या पूछा है, in copper sulphate pentahydrate the total number of water molecules which form coordinate bond with metal ion. तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड तो केवल चार ही मेटल, चार ही वाटर मॉलिक्यूल बना रहे हैं, तो आंसर आपका इसमें कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट्स, सेकंड। अपन स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर अपन आगे बढ़े तो बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है ये, कोऑर्डिनेशन Chemistry से ये क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन के अंदर अपन बात करते हैं। चलो इस क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है, in complex metal is bonded with all different ligand, मतलब एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है उसमें सेंट्रल मेटल से जुड़े सभी लिगेंड क्या है, different, and does not show stereo isomerism, possible hybridization of metal in that complex is. अब देखो स्टूडेंट्स, अपन इस क्वेश्चन के अंदर ऐसे सोचेंगे कि अगर स्टीरियो आइसोमेरिज्म की बात कर रहा है, स्टीरियो आइसोमेरिज्म की अगर बात कर रहा है, इसका मतलब इसके अंदर ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म भी आ गई और ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म भी आ गई। स्टीरियो आइसोमेरिज्म शो नहीं करने का मतलब हो गया कि ना तो वो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो कर रहा है और ना ही वो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो कर रहा है। अगर अपन स्टार्ट से बात करें तो आपको पता है कि कोऑर्डिनेशन नंबर दो, आप जानते हो कि लीनियर एक प्रकार से ज्योमेट्री होगी और लीनियर ज्योमेट्री में मेटल से अगर आप ये दो लिगेंड जोड़ते हो तो 180 के एंगल पे होंगे, तो यहाँ पर ना तो कोई ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म नजर आती है ना ही आपको ऑप्टिकल। क्यों? क्योंकि आप ज्योमेट्री में कोई चेंज नहीं कर पाते हो, ना कोई ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज में कोई डिसिमिलरिटी आती है। कोऑर्डिनेशन नंबर तीन की बात करें तो अपने को पता है कि sp2 hybridisation होगा, ट्राइगोनल प्लानर ज्योमेट्री होगी और ट्राइगोनल प्लानर ज्योमेट्री के अंदर यदि आपने ट्राइगोनल प्लानर ज्योमेट्री के अंदर यदि आपने तीनों लिगेंड, आप अगर यहाँ पर 120 का एंगल है तो इसको इंटरचेंज करने से क्या कोई नई ज्योमेट्री आ रही है क्या? नहीं। आपने बी को उठा के यहाँ रख दिया तो भी कोई नई ज्योमेट्री आ रही है क्या? नहीं। तो ज्योमेट्री में कोई चेंज आप नहीं ला सकते, इसका मतलब ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म यहाँ पर नहीं होगी। और क्योंकि अपन जानते हैं कि प्लानर स्ट्रक्चर है तो अगर मान लो प्लेन प्रेजेंट है तो वहां पर ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म वैसे ही नहीं मिलनी। मतलब बात यह है कि कोऑर्डिनेशन नंबर दो और कोऑर्डिनेशन नंबर तीन ना तो स्टीरियो ना तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो करेंगे और ना ही ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेंगे। इसका मतलब ये स्टीरियो आइसोमेरिज्म शो नहीं करते। अगर स्टूडेंट्स अपन आगे बढ़े कोऑर्डिनेशन नंबर चार में, तो कोऑर्डिनेशन नंबर चार के अंदर अपन जानते हैं कि हाइब्रिडाइजेशन जो है sp3 भी हो सकता है और कौन सा हो सकता है dsp2। इसके अंदर ज्योमेट्री कौन सी होगी स्टूडेंट, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होगी और यहाँ पर कौन सी होगी, स्क्वायर प्लानर। अगर अपन बात करें टेट्राहेड्रल की तो आप ये कह सकते हो कि वहां पर आपको ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म मिल जाएगी, ज्योमेट्रिकल नहीं मिलेगी। लेकिन यहाँ पर dsp2 की बात करें तो वहां ज्योमेट्रिकल आपको मिल जाती है, ऑप्टिकल नहीं मिलती है। लेकिन अल्टीमेटली स्टीरियो का केस यहाँ पर पॉसिबल हो तो पा रहा है, लेकिन कोऑर्डिनेशन नंबर दो और तीन में आप कह सकते हो ना तो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म होगी ना ही ऑप्टिकल। इसका मतलब कोऑर्डिनेशन नंबर दो या तीन का हाइब्रिडाइजेशन sp या sp2 आपको मिलना चाहिए। तो sp2 hybridisation के अंदर अगर डिसिमिलर लिगेंड प्रेजेंट है तो वहां पर कोई स्टीरियो आइसोमेरिज्म आपको देखने को नहीं मिलेगी। आगे बढ़ते हैं अपन स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। तो इस क्वेश्चन में आंसर कौन सा होगा अपना, sp2 hybridisation. Clear है? आगे अपन बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर 87। 87 क्वेश्चन की अगर अपन बात करें तो स्टूडेंट्स अगर अपन 87 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो इस क्वेश्चन में आपको क्या पूछा गया है, इस क्वेश्चन के अंदर अपने पूछा गया है अपन 87 नंबर क्वेश्चन की अपन बात कर रहे हैं स्टूडेंट्स। तो इस क्वेश्चन के अंदर देखते हैं अपन which of the following oxide is mix anhydride. देखो स्टूडेंट्स, जब कभी अपन एसिडिक एनहाइड्राइड की बात करते हैं तो वाटर से रिएक्शन करवाने पर अपने को ऑक्सी एसिड मिलता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं जनरल वे में बात करने जा रहा हूं, जैसे फॉर एग्जांपल N2O3 है। अब आपको पता है N2O3 की अपन वाटर से रिएक्शन करवाते हैं तो सिंपल एडिशन रिएक्शन होगी। यहाँ पर H2N2O4 बन रहा है, तो एग्जैक्टली अपन इसको क्या लिख सकते हैं, 2HNO2। इसका मतलब ये हुआ, अगर इस रिएक्शन को रिवर्स अपन पढ़े कि नाइट्रिक एसिड को गर्म करने पर क्या बनेगा, N2O3 बनेगा। इसका मतलब HNO3 का ये क्या है बोलो, एनहाइड्राइड है। तो इसका मतलब अगर एक ही टाइप एसिड का अगर ऑक्साइड बन रहा है तो वो तो एक प्रकार सिंपल ऑक्साइड अपन कहेंगे। एक से अधिक प्रकार के ऑक्साइड से अगर कोई ऑक्साइड अपने को मिलता है तो उसको अपन मिक्स्ड एनहाइड्राइड अपन कह सकते हैं। चलो कुछ एग्जांपल अपन और देखते हैं। जैसे मैंने आपको बोल दिया N2O4, N2O4 की वाटर से रिएक्शन करवाने पर एडिट है ना, एडिशन रिएक्शन है सिंपल, H2N2O5 बनेगा। इसको अपने को ब्रेक करना है, है ना, HNO2 और HNO3 के अंदर। ये किस टाइप से ब्रेक होगा, HNO2 और HNO3। इसका मतलब ये हुआ कि स्टूडेंट्स ये जो कंपाउंड अपने पास N2O4 है, ये N2O4 दो नाइट्रस एसिड और नाइट्रिक एसिड को <clears throat> गर्म करने से अपने को मिलेगा। क्लियर है क्या? तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि अगर आप HNO2 और HNO3 को अगर आप एक साथ गर्म करते हो, ठीक है ना, अगर इसको अपन गर्म करते हैं तो यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल माइनस हो जाएगा और बनने वाले कंपाउंड जो है वो कौन सा होगा, N2O4। इसका मतलब ये एनहाइड्राइड है नाइट्रस एसिड और नाइट्रिक एसिड का। बात क्लियर है क्या? तो ये मिक्स एनहाइड्राइड कहलाएगा। तो यहाँ पर आंसर तो अपने को मिल गया है N2O4, लेकिन अपन चेक करते हैं। अगर मैं आपको कहूं कि SO3 किसका एनहाइड्राइड है तो अपन चेक कर सकते हैं वाटर से रिएक्शन करवा के। SO3 की रिएक्शन जब अपन वाटर से करवाते हैं तो स्टूडेंट्स क्या बनेगा, H2SO4। इसका मतलब ये सल्फ्यूरिक एसिड का एनहाइड्राइड है, एक ही एसिड का एनहाइड्राइड है, तो यहाँ पर इसको मिक्स में आंसर नहीं करेंगे। चलो स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट देखते हैं P4O6। अगर अपन P4O6 की बात करें स्टूडेंट तो यहाँ पर सिक्स वाटर मॉलिक्यूल आपको काम में लेने पड़ेंगे। तो यहाँ पर बेसिकली कंपाउंड बनेगा फॉस्फोरस एसिड। इसका मतलब ये हुआ कि P4O6 जो है वो किसका एनहाइड्राइड है बोलो, फॉस्फोरस एसिड का है। अगर अपन बात करें P4O10 की, तो इसकी रिएक्शन अपन सिक्स वाटर मॉलिक्यूल से करवाने पर क्या बनता है, फॉस्फोरिक एसिड। तो इसका मतलब आप रिवर्स समझ सकते हो कि फॉस्फोरिक एसिड को गर्म करने से अपने को कौन सा ऑक्साइड मिलेगा, P4O10 मिलेगा। तो ये जो तीन ऑक्साइड है वो अपने आप में एक ही ऑक्सी एसिड से मिलने वाले ऑक्साइड है, जबकि N2O4 anhydride आपको मिला है दो अलग अलग ऑक्सी एसिड को गर्म करने से ये प्रोडक्ट आपको मिल रहा है, तो ये मिक्स एनहाइड्राइड होगा। ठीक है ना स्टूडेंट। तो आंसर इसमें कौन सा जाएगा, सेकंड। चलो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर है 88। 88 क्वेश्चन क्वेश्चन में आपको पूछा गया है student, which of the following, which of the following act as depressant in froth flotation of galena which contain ZnS। तो स्टूडेंट अगर अपन बात करें, आपने मेटलर्जी वाले चैप्टर में पढ़ा होगा फ्रोथ फ्लोटेशन मेथड, जो कि एक फिजिकल मेथड है कंसंट्रेशन ऑफ ओर का। कंसंट्रेशन का मतलब होता है कि अपना जो पाउडर्ड ओर होता है उसमें इंप्योरिटीज बहुत ज्यादा होती है, उसको इंप्योरिटीज को अलग करना ताकि ओर की कंसंट्रेशन बढ़े। इसको अपन ड्रेसिंग भी बोल सकते हैं, इसको अपन बेनिफेक्शन भी बोल सकते हैं। बेसिकली इस मेथड में जो है वो अपन सल्फाइड ओर को काम में लेते हैं, ठीक है ना, और सल्फाइड ओर को अपन काम में लेते हैं। लेकिन आप जानते हो कि सल्फाइड ओर को अपन वाटर में रख देते हैं, लेकिन खास बात क्या होती है कि सल्फाइड ओर जो है, सल्फाइड ओर जो है वो हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है। इसका मतलब ये हुआ स्टूडेंट, ये वाटर से दूर भागता है, ठीक है ना। तो हाइड्रोफोबिक है तो अपन क्यों ना इसके अंदर वाटर के साथ में अपन ऑयल मिक्स, मिक्स कर देते हैं। ऑयल मिक्स करने, करने के ऐसा अपन ऑयल यूज करते हैं इसके अंदर जो फ्रॉथ्स का फॉर्मेशन करे, क्योंकि आपको पता है सल्फाइड ओर जो है वो वाटर लविंग होगा या फिर ऑयल लविंग होगा, तो ऑयल लविंग होगा, और ऑयल लविंग होने से क्या होगा, वो फ्रॉथ के अंदर बाहर आ जाएगा। अपन इसमें एयर ब्लो करेंगे तो एयर है ना, फ्रॉथ के साथ में सल्फाइड और बाहर आ जाएगा। इसको अपन अलग करके फ्रॉथ को अपन ड्राई कर लेते हैं या वॉश कर लेते हैं, उससे सल्फाइड और अपना अलग हो गया। एग्जैक्टली स्टूडेंट इसमें सल्फाइड और जो है वो फ्रॉथ में आता है, लेकिन अगर अपने पास समस्या हो जाती है जब एक से अधिक प्रकार के सल्फाइड और हो, जैसा कि इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि गैलेना मतलब पीबीएस अगर प्रेजेंट है, पीबीएस का अपन फ्रॉथ फ्लोटेशन कर रहे हैं, इसको अपन फ्रॉथ पे लाना चाह रहे हैं, बट इसके साथ में जेडएनएस भी स्टूडेंट्स मिला हुआ है, तो इस जेडएनएस को रोकना है अपने को, ताकि मेटलर्जी अपन किसकी पढ़ रहे हैं, पीबीएस की, और अपने को जेडएनएस जो अपन नहीं चाहते फ्रॉथ में आए तो इसको रोकना है। तो इसको रोकने के लिए जो बाहर से सब्सटेंस मिलाते हैं उसको अपन क्या बोलेंगे, डिप्रेसेंट। तो यहाँ पर डिप्रेसेंट अपन क्या डालते हैं, अपन NaCN ले सकते हो या फिर KCN ले सकते हो। क्यों स्टूडेंट्स, क्योंकि Zn एक प्रकार से कॉम्प्लेक्स फॉर्मिंग मेटल है और यहाँ पर CN जो है वो लिगेंड, लिगेंड का बिहेव करेगा, तो इन दोनों की आपस में रिएक्शन हो जाएगी स्टूडेंट्स, और यहाँ पर कंपाउंड बन जाएगा Na2ZnCN4, और ये एक वाटर सोल्यूबल कंपाउंड है, तो ZnS अपना ZnS नहीं रहा। जब आपने NaCN use किया तो वो एक कॉम्प्लेक्स में चला गया वाटर सोल्यूबल में, तो आप केवल सल्फाइड कौन सा जाएगा फोर्थ में, PbS। तो आंसर इसमें कौन सा होगा स्टूडेंट्स, फोर्थ। अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 89। 89 क्वेश्चन भी काफी अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन के अंदर अपने को पूछा है कि ions present in KiBrCl। Student जैसे अभी अपने थोड़ी देर पहले एक क्वेश्चन पढ़ा था कि I2 तो हेलोजन है, I2 क्या है, हेलोजन, I2 student क्या है, हेलोजन। अगर आपने I2 को है ना I minus के साथ में आपने रिएक्शन करवा दिया था तो स्टूडेंट्स आपके पास क्या बना था, I3 minus बना था। इस I3 minus को अपन क्या बोलते हैं, पॉलीहेलाइड। अपन क्या बोलेंगे इसको, पॉलीहेलाइड। पॉलीहेलाइड का मतलब ये हो गया स्टूडेंट कि आप ये कह सकते हो कि हेलोजन और हेलाइड, पॉलीहेलोजन है ना, पॉलीहेलाइड का मतलब क्या हो गया स्टूडेंट, हेलोजन प्लस हेलाइड।
ठीक है ना। तो आप ये बताओ कि जैसे फॉर एग्जांपल इस कंपाउंड के अंदर अपन बात करें, जैसे I three minus जो पॉलीहेलाइड है, उसी प्रकार से आई फाइव माइनस भी होता है, आई सेवन माइनस भी होता है, ठीक है ना। जैसा कि मैंने I three अभी एग्जाम्पल आपके सामने लिया था। तो अब अगर मान लो हेलोजन की जगह पर आपके पास कोई इंटर हेलोजन कंपाउंड है, इंटर हेलोजन कंपाउंड का मतलब होता है हेलोजन तो एक प्रकार से सेम टाइप के एलिमेंट से मिलकर बना है, जैसे आई टू हो गया, और डिफरेंट हेलोजन मिलकर अगर मान लो कोई डाई हेलोजन बनाता है, जैसे फॉर एग्जांपल ICl की मैं बात करूं तो ये I to की तरह ही आप इसको एज्यूम कर सकते हो, जैसे I to halogen है वैसे ये इंटर हेलोजन कंपाउंड है। जैसे आई माइनस ने इसको लोन पेयर दिया, वैसे Br minus भी इसको लोन पेयर दे सकता है। तो यहाँ पर स्पीसीज कौन सी बनेगी स्टूडेंट्स, जैसे यहाँ पर स्पीसीज कौन सी बनी I three minus, ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर क्या बनेगा I C L B R minus species बनेगी, इसको अपन क्या बोलेंगे पॉलीहेलाइड। तो एग्जैक्टली पॉलीहेलाइड जो है वो एक प्रकार से स्टेबिलिटी रखते हैं। तो यहाँ पर ये कंपाउंड है के आई बी आर सी एल। तो अपने पास ये जो स्टूडेंट कंपाउंड है के आई बी आर सी एल, इसके अंदर अपन एक चीज तो जानते हैं कि पोटेशियम जो है वो पॉजिटिव चार्ज रखेगा और बाकी जो है वो न्यूट्रलाइजेशन के लिए इधर वाला पार्ट क्या रखेगा, नेगेटिव चार्ज रखेगा। और अपन जानते हैं स्टूडेंट कि पॉजिटिव और नेगेटिव क्या होगा, बराबर। तो K plus है तो फिर अगली यूनिट अपने पास कौन सी होगी स्टूडेंट, अपने पास सेकंड यूनिट होगी, K plus unit होगी, तो उसके साथ में न्यूट्रलाइजेशन के लिए माइनस वन वाली स्पीसीज कौन सी होगी, I B R C L minus. बात क्लियर है क्या? तो आपका आंसर इस पे कौन सा होगा, फर्स्ट वाला आंसर करेक्ट होगा कि के आई बी आर सी एल में कौन कौन से आयन प्रेजेंट है, एक तो के प्लस प्रेजेंट है और दूसरा एक अपने पास पॉलीहेलाइड आयन प्रेजेंट है, जिसको अपन इस टाइप से लिख सकते हैं। तो बाकी ऑप्शन आपके करेक्ट नहीं होंगे स्टूडेंट्स। अपन ऐसे क्वेश्चन के अंदर और ध्यान रख सकते हैं कि जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए, जैसे फॉर एग्जांपल आपको बोल दिया C S B R three, तो अपन जानते हैं स्टूडेंट कि सी एस पर प्लस चार्ज होगा तो इधर चार्ज कितना होगा, माइनस चार्ज होगा। तो यहाँ पर एंटिटी कौन सी प्रेजेंट होगी, बी आर थ्री माइनस, ठीक है ना। और इस टाइप के पॉलीहेलाइड जैसे अपन F three minus, C L three minus, B R three minus, I three minus की बात करें तो स्टूडेंट्स केवल यही एग्जिस्ट करती है, इसके पास तो वैकेंट ऑर्बिटल नहीं है और यहाँ पे स्टेरिक क्राउडिंग के कारण इसकी स्टेबिलिटी भी काफी कम होती है। तो पॉलीहेलाइड ये बनते हैं जो कि बड़े एटम के साथ में पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम के साथ में जनरली शो होते हैं। बात क्लियर है क्या? अपन आगे स्टूडेंट बात करते हैं, इसमें तो आंसर अपना आ गया। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन लेते हैं, आ, कौन सा कंपाउंड जो है वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन के अंदर आप थोड़ा ध्यान से देखो, इस क्वेश्चन में आपको चार कंपाउंड दे रखे हैं और स्पेशली आपको कॉपर के कंपाउंड दे रखे हैं C U C L two, C U F two, C U B R two और सी यू आई टू। अब बेसिकली कंपाउंड इसके अंदर कौन सा स्टेबिलिटी नहीं रखेगा, इसका एक बहुत ही अच्छा ये क्वेश्चन है, ठीक है ना। इसको अपन देखो किस टाइप से करें। अगर अपन बात करें कि C U F two, C U C L two और सी यू बी आर टू, और एक अपने पास कंपाउंड है CuI2। अपन जानते हैं कि F minus Cl minus, या इसको ऐसे लिखते हैं अपन स्टूडेंट्स, अपने पास हेलोजन है F2, Cl2, Br2 और I2। अगर अपन स्टूडेंट इस साइड में जाते हैं तो ऑक्सीडाइजिंग नेचर बढ़ता है, ऑक्सीडाइजिंग नेचर बढ़ता है, और स्टूडेंट अगर अपन इस साइड में जाते हैं तो रिड्यूसिंग नेचर जो है वो बढ़ेगा। तो आयोडीन एक बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है और फ्लोरीन जो है वो एज कंपेयर टू काफी अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है ना। अब अपन बात करते हैं सेकंड स्पीसीज अपने पास कॉपर है, ठीक है ना। तो स्टूडेंट्स आपने डी ब्लॉक वाले चैप्टर में पढ़ा होगा, कॉपर के लिए आपको इसमें Cu plus two Cu electrode potential का मान दे रखा है कितना, प्लस में पॉइंट थ्री फोर वोल्ट पॉजिटिव में आपको दे रखा है। इसका मतलब आप ये कह सकते हो कि ये काफी अच्छा एक प्रकार से क्या है बोलो, रिड्यूस होने की टेंडेंसी इसकी काफी अच्छी है। इसका मतलब ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम कर सकता है। तो बेसिकली स्टूडेंट अगर अपन बात करें CuI2 की, तो CuI2 जो कंपाउंड है स्टूडेंट्स, CuI2 जो कंपाउंड है, इस कंपाउंड की अगर अपन बात करें तो यहाँ इस पर्टिकुलर केस में आयोडाइड जो है वो काफी अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट का काम कर जाएगा और Cu plus two यहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करेगा। तो एग्जैक्टली यहाँ पर जब कभी भी ऑक्सीडाइजिंग रिड्यूसिंग एजेंट मिल जाए, एसिड बेस मिल जाते हैं, तो आपस में रिएक्शन हो जाती है। तो यहाँ पर आपस में रिएक्शन होगी और इंट्रामोलिकुलर रिडॉक्स होगी, इंट्रामोलिकुलर रिडॉक्स। तो यहाँ पर कॉपर का तो रिडक्शन होगा CuI, और यहाँ पर है ना कॉपर का रिडक्शन होगा और आयोडीन का क्या होगा, ऑक्सीडेशन। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, I2। तो बेसिकली ये कंपाउंड जो है क्या है, काफी अनस्टेबल है क्योंकि इसमें इंट्रामोलिकुलर रिडॉक्स हो जाती है, जिसके कारण इस कंपाउंड की स्टेबिलिटी क्या होगी, कम। बात क्लियर है क्या? इसी टाइप की रिएक्शन जो है CuCN2 के साथ में भी आप शो कर सकते हो। बात क्लियर है क्या? इसीलिए CN को अपन क्या बोलते हैं स्टूडेंट, है ना, सूडो हेलाइड। अपन आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। इसमें आंसर अपना कौन सा जाएगा बोलो, फोर्थ। क्वेश्चन नंबर देखते हैं अपन 91। 91 भी काफी अच्छा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। जब कभी भी अपन अमोनियम साल्ट के थर्मल डिकम्पोजिशन की बात करते हैं, जब कभी भी अपन अमोनियम साल्ट के डिकम्पोजिशन की बात करते हैं तो अमोनिया के साथ में अगर मान लो अमोनियम, अमोनियम के साथ में अगर यहाँ पर आपके पास जो काउंटर आयन है अगर वो नॉन ऑक्सीडाइजिंग है, नॉन ऑक्सीडाइजिंग है, तब तो अपन इसको हीट करते हैं तो स्टूडेंट यहाँ पर क्या बनता है, अमोनिया बनता है। बात क्लियर है क्या? और यदि मान लो अमोनियम सॉल्ट के अंदर जो काउंटर आयन है वो अगर ऑक्सीडाइजिंग नेचर है, ऑक्सीडाइजिंग नेचर वाला है, ऑक्सीडाइजिंग नेचर, तब वहां पर क्या होगा, N2 मिलती है अपने को। इससे कंपाउंड को अगर अपन गर्म करते हैं तो क्या बनेगा अपने को, N2 यहाँ पर मेन प्रोडक्ट जो है वो मिलेगा। तो स्टूडेंट अपन इस पॉइंट को अपन आगे बढ़ाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बोलता हूं कि ये अपने पास कंपाउंड दे रखा है, इस कंपाउंड के अंदर फॉस्फेट है, तो आप जानते हो कि NH4 का होल थ्राइस PO4 ये नॉन ऑक्सीडाइजिंग है, तो इसको गर्म करने से अपने को अमोनिया मिलेगी एग्जैक्टली, और क्या बनेगा प्रोडक्ट यहाँ पर H3PO4। तो यहाँ पर अपने को N2 gas नहीं मिली। अगर अपन बात करें अमोनियम सल्फाइड की, तो अमोनियम सल्फाइड में भी यहाँ पर काउंटर आयन क्या है बोलो, नॉन ऑक्सीडाइजिंग है, तो इसको गर्म करने से भी क्या मिलेगा, अमोनिया मिलेगा, और कौन सा मिलेगा, H2S।
अगला कंपाउंड लेते हैं अपन अमोनियम कार्बोनेट। तो अमोनियम कार्बोनेट को स्टूडेंट गर्म करने पर यहाँ पर भी काउंटर आयन क्या है बोलो, नॉन ऑक्सीडाइजिंग है, तो यहाँ पर प्रोडक्ट आपका क्या बनेगा, NH3 और कार्बोनिक एसिड बनेगा स्टूडेंट्स। अगर अपन बात करें अमोनियम नाइट्राइट की, तो अमोनियम नाइट्राइट को तो गर्म करने पर कोई रेजिड्यू यहाँ पर नहीं बचेगा, कुछ नहीं बचेगा, क्योंकि आपको पता है कि ये NO2 क्या है यहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग, तो मेन प्रोडक्ट आपका स्टूडेंट बनेगा N2 और H2। और आपको पता है हीट करने पर H2O भी यहाँ से अवे हो जाएगा, तो रेजिड्यू कुछ नहीं बनता है क्योंकि यहाँ पर गैस। तो आंसर आपका कौन सा होगा स्टूडेंट, 4। चलो जी स्टूडेंट अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 92, 92 क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। कोऑर्डिनेशन Chemistry में अक्सर इस टाइप के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। आपको पता है कि एक मोल कंपाउंड से अगर दो मोल आयन बन रहे हैं, ठीक है ना, तो अपन कह सकते हैं कि अपने को सिंपल यही कंसेप्ट आपको काम में लेना है। जैसे फॉर एग्जांपल एक आपको मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दिया है स्टूडेंट COCl3.6H2O, इस कंपाउंड का कुछ अमाउंट अपने को दे रखा है स्टूडेंट 100 ml and point one, hundred M L and point one M, ये अपने को कंसंट्रेशन दे रखी है। अपन जानते हैं स्टूडेंट कि मोलैरिटी बराबर क्या होता है, मोलैरिटी बराबर होता है moles of solute upon volume. तो मोल्स क्या होंगे स्टूडेंट, एम इंटू वी। अगर वॉल्यूम आपने मिली लीटर में लिया है तो मोल भी कैसे आएंगे आपके पास स्टूडेंट, मिली मोल। तो अपने पास ये मोलैरिटी दे रखी है, वॉल्यूम दे रखी है, तो इन दोनों को अपन मल्टीप्लाई कर देते हैं तो इसके मोल्स आ जाएंगे स्टूडेंट। तो यहाँ पर मोल कितने आ जाएंगे बोलो, ten S two power minus two, ठीक है ना, मोल्स आ जाएंगे। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वैसे डायरेक्ट मल्टीप्लाई करेंगे तो मिली मोल आएगा, बट अपन इसको लीटर में कन्वर्ट करेंगे तो अपने पास मोल्स आ गए। अब क्वेश्चन में आगे क्या बोला स्टूडेंट, इस कंपाउंड को जब अपन, अ, एक्सेस ऑफ AgNO3 के साथ में ट्रीट करते हैं तो इत-, कुछ नंबर ऑफ आयंस आपको दे रखा है, ये प्रेसिपिटेट हो जाते हैं। तो आपको पहली बात तो ये स्टूडेंट इसके अंदर जो आयंस आपको दे रखे हैं जो प्रेसिपिटेट हो रहे हैं उसके अपन मोल्स निकालते हैं। तो स्टूडेंट आपको जो आयन दे रखे हैं one point two into ten S two power twenty two, आपको अगर नंबर दे रखा है मोल निकालना है तो आप किसी नंबर से डिवाइड करते हो। नंबर काफी फेमस है स्टूडेंट six point zero two into ten to power twenty three, जिसको अपन आवोगाद्रो नंबर भी बोलते हैं। इसको एग्जैक्टली अपन इसको डिवाइड करेंगे तो अपने पास मोल्स कितने आएंगे स्टूडेंट, यहाँ पर two into ten to power minus two mole आएंगे। क्लियर है? इसका मतलब ये हुआ कि आप अगर मान लो एक मोल लेते हो तो कितने मोल प्रेसिपिटेट होते हैं, उसी टाइप से अपन बात करें कि इसका ten to power minus two mole लिया तो अपने पास उसका डबल मोल जो आयन है वो AgNO3 के साथ में <coughs> प्रेसिपिटेट हो रहे हैं। तो अपन स्टूडेंट्स इसी पॉइंट को आप थोड़ा डाटा ध्यान रखना, मैं आगे बढ़ रहा हूं इसको डिलीट करके। अगर अपन बात करें कि अपने पास COCl3 dot यहां पर अपने को दे रखा है सिक्स एच टू ओ, इसको अगर अपन AgNO3 के साथ में ट्रीट करेंगे तो बेसिकली अपने को जो प्रेसिपिटेशन मिलेगा वो AgCl का मिलेगा। और अपने को पता है कि यहाँ पर अगर एक्स मोल है और यहाँ पर अगर आपको मैंने टू एक्स मोल बोल दिया, इसका मतलब दो Cl यहाँ पर एक प्रकार से Ag के साथ में जा रहे हैं। तो अपने को पता है स्टूडेंट यहाँ पर अपने को दे रखा है कितना, ten to power minus two mole.
और कितना आयन प्रेसिपिटेट हो रहा है, इसका डबल मोल प्रेसिपिटेट हो रहा है। तो ये ऐसा कब होगा स्टूडेंट, जब कंपाउंड का फॉर्मूला इस टाइप का होगा, CO H two O का whole five C L C L two dot H two O. अगर इस कंपाउंड के आयोनाइजेशन की बात करेंगे स्टूडेंट तो यहां से आपको दो तो सी एल मोल, दो तो सी एल माइनस मिलेगा, दो तो आपको क्या मिलेगा सी एल माइनस, और एक बड़ा सा आपको इसमें कैटायन मिलेगा एच टू ओ का होल फाइव सी एल, और यहाँ पर क्या लिखें बोलो प्लस टू। तो स्टूडेंट अगर आप इस कंपाउंड को AgNO3 के साथ में ट्रीट कराओगे तो इसमें इसका एक मोल लोगे तो दो मोल मिलेगा। इसका मतलब ये हुआ कि इस कंपाउंड के ten to power minus two से आपको two into ten to power minus two mole AgCl मिल रहा है। इसका मतलब एग्जैक्टली ये आंसर आपका होगा। क्लियर है? तो answer will be four. Next question की ओर अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर नाइनटी, 93, ठीक है ना। इस क्वेश्चन में अपन देखते हैं student, the product obtained when chlorine gas react with cold and dilute aqueous NaOH। ये क्वेश्चन स्टूडेंट पी ब्लॉक में काफी इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन के अंदर बेसिकली अपन NaOH की रिएक्शन अपन जानते हैं। अगर आप Cl2 की रिएक्शन करवाते हो आप NaOH के साथ में, तो यहाँ पर बेसिकली प्रोडक्ट डिपेंड करता है कि यहाँ पर NaOH आपने कैसे लिया। अगर आपने डाइल्यूट लिया है और आपने अगर कोल्ड लिया है तो आप स्टूडेंट्स कह सकते हो प्रोडक्ट बनते हैं यहाँ पर NaCl और NaClO और प्रोडक्ट क्या बनेगा यहाँ पर H2O। इसमें Cl जो है वो जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में है, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में यहाँ पर माइनस वन में और यहाँ पर क्या है प्लस वन में। तो ये यहाँ पर क्या हो रहा है स्टूडेंट रिडक्शन, और ये यहाँ पर क्या हो रहा है स्टूडेंट ऑक्सीडेशन। एक ही एटम का ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों चीजें हो रही है। तो आप ये कह सकते हो स्टूडेंट कि यहाँ पर डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन हो रही है, डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन, ठीक है ना। एक टाइप की इंट्रामोलिकुलर रिडॉक्स ही है जब एक ही एटम ऑक्सीडाइज हो रिड्यूस हो। अगर स्टूडेंट यहाँ पर आप यहाँ पर NaOH कैसा ले लेते हैं, अगर आप हॉट और कंसंट्रेट ले लेते हैं, हॉट और कंसंट्रेट, तो बनने वाले प्रोडक्ट क्या होते हैं NaCl, NaClO3 और क्या बनेगा स्टूडेंट वाटर। यहां पर देखो हेलाइड और हाइपोहेलाइड बन रहे हैं और यहां पर क्या बन रहा है क्लोराइड और है ना क्लोरेट। तो बेसिकली ये भी यहां पर कौन सी रिएक्शन है बोलो, ये भी यहां पर कौन सी रिएक्शन है बोलो। यहां पर आपको पता है क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट अगर आप निकालोगे तो कौन सा आएगा plus five. Zero oxidation state से माइनस वन में जा रहा है और यहाँ पर ये प्लस फाइव के अंदर जा रहा है, तो ये भी इंट्रामोलिकुलर और डिस्प्रपोर्शनेशन है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट था आपका पी ब्लॉक का, जिसमें अपने को पूछा गया है the product obtained when chlorine gas react with cold and dilute, तो अपने आंसर कौन से जाएंगे Cl minus और ClO minus, तो आंसर will be third. ठीक है स्टूडेंट्स, अपन आगे बात करते हैं। इसी टाइप की रिएक्शन जो है वो Cl2 जैसे रिएक्शन शो कर रहा है, वैसी बेस के साथ में रिएक्शन कौन शो करता है बोलो, है ना, CN2 भी करता है, क्योंकि अपन जानते हैं Cl2 halogen है तो CN2 जो है वो क्या है, सूडो हेलोजन है, वो भी रिएक्शन NaOH में, NaOH के साथ में कुछ इसी टाइप की रिएक्शन करेगा, NaCN और यहाँ पर क्या लिख सकता हूँ, NaCNO, और क्या बनेगा, H2O। बात क्लियर है क्या? अपन आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर तो अपने को मिल ही गया। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन क्वेश्चन नंबर 94 की बात करते हैं। अगर स्टूडेंट्स अपन बात करें इसके अंदर, अपन बात करें कि कौन सा इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण होता है, तो अपन बेसिकली पी ब्लॉक में आपने पढ़ा होगा स्टूडेंट, पी ब्लॉक में inert pair effect P block में स्पेशली ग्रुप नंबर 13, 14 एंड 15 के अंदर नीचे जाने पर एनएस इलेक्ट्रॉन्स पर अट्रैक्शन बढ़ता जाता है, क्योंकि काफी ज्यादा प्रोटॉन्स बढ़ते हैं और रिपल्सिव इफेक्ट बहुत ही कम बढ़ता है। नीचे जाने पर जेड इफेक्टिव बढ़ता है और एनएस इलेक्ट्रॉन का वैसे भी पेनिट्रेशन पावर ज्यादा होता है, न्यूक्लियस के काफी करीब होते हैं, तो किसी पी ब्लॉक ग्रुप में अपन स्पेशली 13, 14, 15 में जाएं तो नीचे जाने पर एनएस इलेक्ट्रॉन अट्रैक्शन बढ़ता है, तो लोअर ओएस की स्टेबिलिटी बढ़ती है और हायर की स्टेबिलिटी घटती है। और इवन अपन ये कहते हैं कि बॉटम एलिमेंट, जैसे ग्रुप नंबर 13 उसके अंदर बॉटम एलिमेंट कौन है, टेल्यूरियम, उसकी लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट से क्या हो जाती है, ज्यादा स्टेबल, ये कह देते हैं अपन। जैसे फॉर एग्जांपल ग्रुप नंबर 14 की बात करें तो बॉटम एलिमेंट कौन है, पीबी, पीबी की हायर ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी होती है, प्लस फोर, वो एक प्रकार से कम स्टेबल हो जाती है as compare to lower oxidation state. अगर अपन 15 ग्रुप की बात करें तो अपने पास बॉटम एलिमेंट कौन है, बिस्मथ, बिस्मथ की हायर ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी है, प्लस फाइव, तो इनर्ट पेयर इफेक्ट यहाँ पर सबसे ज्यादा लगता है बॉटम एलिमेंट में। एनएस इलेक्ट्रॉन एग्जैक्टली जैसे इनर्ट हो गया हो तो NS2 NP3 इसका जनरल कॉन्फ़िगरेशन होता है स्टूडेंट, तो एनएस इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेगा तो कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट नजर आएगी आपको, प्लस थ्री। तो ये बेसिकली क्वेश्चन है। अब अपने को बेसिकली इनर्ट पेयर इफेक्ट का कंसर्न जो है वो बॉटम एलिमेंट की lower oxidation state become more stable than that of higher, ये एग्जैक्टली इस डायरेक्शन में बात करते हैं अपन। अब इसमें जो अपने को क्वेश्चन दिया है स्टूडेंट, उसके अंदर क्या दिया है देखो, ये अपने को कुछ ऑप्शंस दे रखे हैं। SnCl2, आप जानते हो कि SnCl2 जो है वो काफी अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता है, काफी अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट। इवन ये Hg, Ag, Au है ना, ये कुछ एलिमेंट्स तो ऐसे हैं जिनके कंपाउंड्स को डायरेक्ट मेटल के अंदर रिड्यूस कर देता है, काफी ही अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है। बट आप जानते हो कि Sn plus two और प्लस फोर में ज्यादा स्टेबल कौन सी होती है, प्लस फोर ज्यादा स्टेबल होती है। और ये ऑक्सीडेशन स्टेट तो तब आपको नजर आएगी जब एक प्रकार से आप ये कहोगे एनएस इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर लेते हैं, इसका मतलब यहाँ पर इनर्ट पेयर इफेक्ट जो है वो इतना ज्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है, तो यहाँ पर ये इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण नहीं है। SnCl4 एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में काम करता है, तो ये स्टेटमेंट अपन कैसे बोलेंगे, बोलो Sn plus two और Sn plus four में ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा, Sn plus four, और जो ज्यादा स्टेबल होता है वो एक प्रकार से काफी वीक ऑक्सीडाइजिंग या रिड्यूसिंग एजेंट अपन मानेंगे। तो बेसिकली ये तो काफी स्टेबल है as compare to Sn plus two, तो ये तो रिड्यूस होने की टेंडेंसी कम रखेगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट काफी वीक होगा, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। SnO2 की बात करें, फिर से Sn को प्लस फोर के अंदर ले जा रहा है, तो ये तो एनएस इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करते हैं तब प्लस फोर की बातें आती है, तो ये भी इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण नहीं है, ठीक है ना। लेकिन अपन इसमें अपने को जो फोर्थ ऑप्शन दे रखा है स्टूडेंट PbO2, आप जानते हो Pb जो है वो, है ना, Pb जो है वो प्लस फोर के अंदर है, और आप जानते हो कार्बन फैमिली का बॉटम एलिमेंट है, और बॉटम एलिमेंट की जो है वो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट की तुलना में, है ना, लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा स्टेबल हो जाती है, तो हायर वाली इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण लेस स्टेबल हो गई, और लेस स्टेबल हो गई तो इसको स्टेबलाइज होने के लिए रिड्यूस होना पड़ेगा, इसका मतलब ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो ये due to inert pair effect है, तो अपना ये आंसर करेक्ट होगा। इसी टाइप से फिर से बात कर रहा है कि CCl2 जो है वो अनस्टेबल है, जबकि PbCl2 क्या है, स्टेबल। तो CCl2 के अंदर कार्बन की ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी है, प्लस टू, और अगर अपने को Pb की बात करें तो कौन सी है, प्लस टू। तो स्टेबिलिटी लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट के नीचे जाने पर बढ़ती है, तो Pb plus two को स्टेबल बताना ये due to inert pair effect है, तो ये बात करेक्ट है। तो आंसर इसमें कौन सा जाएगा स्टूडेंट, इस टाइप की बेसिक बातें जो है वो आप भी यहाँ से समझ पाते हो। तो आंसर कौन सा होगा इसमें, second, D and E. Question number 95 के बारे में बात करते हैं, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है स्टूडेंट। आपको इसमें पूछा गया है कि which one of the following is oxide. तो देखो अपन अगर CSO2 की बात करते हैं तो एग्जैक्टली इसमें प्लस वन चार्ज होगा, तो इधर क्या होगा, माइनस वन, तो O2 minus को अपन क्या बोलते हैं स्टूडेंट, सुपर ऑक्साइड। इसका मतलब इसमें ऑक्साइड नहीं है। अगर अपन बात करें स्टूडेंट KO2 की, तो आप जानते हो पोटेशियम पर हर हाल में plus one single oxidation state show करता है, तो यहाँ पर क्या होगा, माइनस वन। फर्दर इसके अंदर कौन सी स्पीसीज है बोलो, O2 minus है, सुपर ऑक्साइड है। अगर अपन BaO2 की बात करें तो सेकंड ए का ये एलिमेंट है Ba, यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट ये only oxidation state plus two show करेगा, तो यहाँ पर कंपाउंड न्यूट्रल होता है, तो ये क्या होगा फिर माइनस टू, तो इसकी स्पीसीज पर एक प्रकार से कौन सी स्पीसीज है ये, पेरोक्साइड। तो इन तीनों के अंदर ऑक्साइड, पेरोक्साइड, सुपरऑक्साइड है। SiO2 की अगर अपन बात करें तो ये एक कोवलेंट सॉलिड होता है जो इस प्रकार से ऑक्सीजन से जुड़ता है, ह्यूज नेटवर्क सॉलिड बनाता है ये, ठीक है ना। इसके अंदर ऑक्सीजन जो होता है वो सिलिकॉन एटम से जुड़ा होता है, तो यहाँ पर इस बॉन्ड के कारण यहाँ पर माइनस वन प्लस वन, इस बॉन्ड के कारण यहाँ पर आप ऑक्सीडेशन स्टेट लाना चाहो तो माइनस वन प्लस वन, तो इसमें जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है वो माइनस टू चार्ज पर है ऑक्सीडेशन स्टेट में, मतलब ऑक्साइड स्पीसीज इसके अंदर प्रेजेंट है। तो आंसर अपना कौन सा होगा स्टूडेंट, सेकंड। चलो जी अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 96, 96 क्वेश्चन भी काफी अच्छा क्वेश्चन है, कंसेप्चुअल क्वेश्चन है students. Which of the following molecule, which of the following molecule is not planar. तो ये काफी अच्छा क्वेश्चन देखो, I2Cl6 की अगर अपन बात करें तो ICl3 compound जो है वो बेसिकली डाइमर बनाता है, तो कंपाउंड बनता है अपने पास I2Cl6। Iodine के पास में वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं स्टूडेंट, 7। तो आपके पास में 3 वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो यूटिलाइज हो गए और अपने पास यहाँ पर 2 लोन पेयर पड़े हैं। अब अपन इस कंपाउंड की बात करें तो इसमें तो हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होगा, 3 बॉन्ड पेयर 2 लोन पेयर, तो sp3d होगा, क्या बोलो, sp3d hybridisation होगा। और 2 लोन पेयर को अपन कहाँ रखेंगे बोलो, इक्वेटोरियल पर। तो T shape exactly perfect T shape नहीं होगी, बैंड टी शेप होगी, आपने VSEPR पढ़ा होगा। I2Cl6 की अगर अपन बात करें तो I2Cl6 very important, ये ICl3 molecule है और ये दूसरा ICl3 molecule है, ठीक है ना। जिस टाइप से आप AlCl3 का डाइमर बनाते हो Al2Cl6, ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर भी लोन पेयर डोनेशन हो जाएगा और इसके कारण स्ट्रक्चर बनती है और इसके पास में दो लोन पेयर भी प्रेजेंट होंगे स्टूडेंट। लेकिन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात कि ये जो स्ट्रक्चर यहाँ पर बनी है इसके अंदर ये ये क्लोरीन जितने भी आपको नजर आ रहे हैं, ये वाला, ये क्लोरीन, ये क्लोरीन, ये पूरे के सारे क्लोरीन जो है एक परफेक्ट प्लेनर में होंगे। इस स्ट्रक्चर को अपन रेक्टेंगुलर प्लानर स्ट्रक्चर अपन बोलेंगे। काफी इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है स्ट्रक्चरल पार्ट का। तो इसके अंदर तो आपको प्लानर मिल गया स्टूडेंट। अपन बात करते हैं N S I S three का होल थ्राइस। काफी ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर मैं यहाँ पर सी एस थ्री का होल थ्राइस करता तो स्टूडेंट इसकी तो ज्योमेट्री कैसी होती बोलो, इसकी ज्योमेट्री तो यहाँ पर पिरामिडल होती। इसकी ज्योमेट्री तो कैसी होती, पिरामिडल, क्योंकि तीन बॉन्ड पेयर और एक क्या है, लोन पेयर, sp3 hybridisation हो जाता और ज्योमेट्री कैसी हो जाती स्टूडेंट, पिरामिडल। लेकिन मैं बात करने जा रहा हूं यहाँ पर ट्राइस है ना, ट्राइसेलिल एमीन की मैं बात कर रहा हूं, तो यहाँ पर silicon S I S three present होगा इस टाइप से, यहाँ पर भी S I S three present है, सेलिल ग्रुप यहाँ पर जुड़ा हुआ है। अब स्टूडेंट यहाँ पर लोन पेयर दिखने को तो है, लेकिन बेसिकली ये फील्ड जो टू पी ऑर्बिटल है, ये कौन सा हो गया, फील्ड टू पी ऑर्बिटल। और सिलिकॉन के पास में क्या होगा स्टूडेंट, वैकेंट थ्री डी ऑर्बिटल। तो बेसिकली बैक डोनेशन यहाँ पर होगा, और जब कभी भी student lone pair back donation या रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करता है उसको अपना हाइब्रिडेशन में काउंट नहीं करते। तो यहाँ पर हाइब्रिडेशन कौन सा होगा, एग्जैक्टली sp2 hybridisation होगा और प्लानर यहाँ पर ज्योमेट्री होगी। इसका मतलब ये भी प्लानर मिल गया अपने को। अब अपन स्टूडेंट BF3 की बात करते हैं, तो BF3 की अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर तो बेसिकली हाइब्रिडेशन कौन सा है बोलो, है ना, इसमें तो sp2 hybridisation है और ट्राइगोनल प्लानर इसकी ज्योमेट्री होगी, ट्राइगोनल प्लानर, इसका मतलब ये भी प्लानर हो गया। B2S6 की स्टूडेंट्स अपन बात करते हैं, आपको पता है कि बोरेन जो है वो मोनोमर के रूप में एग्जिस्ट नहीं करता है, ये क्या बनाता है बोलो, डाइमर, डाइमर के रूप में एग्जिस्ट करता है। तो ये अपने पास दूसरा बोरेन मॉलिक्यूल हो गया। अब एग्जैक्टली होता क्या है, इसके अंदर ये ट्राइसेंट्रिक बॉन्ड बनता है, ठीक है ना, ये कौन सा बॉन्ड बनता है, ट्राइसेंट्रिक बॉन्ड, या इसको स्टूडेंट अपन बनाना बॉन्ड भी अपन बोलते हैं, या स्टूडेंट इसको अपन क्या बोल सकते हैं, three centre two electron bond या थ्री सी ईपी बॉन्ड भी अपन बोल सकते हैं। ये टर्मिनल जो हाइड्रोजन है वो रिप्लेसेबल होती है, ठीक है ना, और टर्मिनल हाइड्रोजन के अलावा अपन बीएचबी बॉन्ड जो है इसकी बॉन्ड लेंथ भी अलग होती है। बेसिकली ये हाइड्रोजन अगर मान लो इस बॉन्ड के प्लेन में है तो बीएचबी बॉन्ड इसके परपेंडिकुलर होंगे। एग्जैक्टली यहाँ पर अगर ये जो टर्मिनल बीएच बॉन्ड है वो अगर इस बॉन्ड के प्लेन में है तो बीएचबी बॉन्ड कैसा होगा स्टूडेंट, वो इसके परपेंडिकुलर होगा। इसका मतलब नॉन प्लानर स्ट्रक्चर होगी किसकी, B2S6 की। तो आंसर will be third. Upon next question की ओर आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स।
अगर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े तो क्वेश्चन नंबर अपने पास है 97, काफी ही अच्छा और सिंपल सा बेसिक फंडामेंटल क्वेश्चन है। चलो अपन इस क्वेश्चन की अपन बात करें। Which of the following compound do not form dative bond with BF3? अब अपन जानते हैं स्टूडेंट BF3 जो है, BF3 की अपन बात करें तो ये बोरॉन जो है वो सेकंड पीरियड का है और इसके पास में एक वैकेंट ऑर्बिटल पड़ा है, क्योंकि two S two two P one excited state के अंदर एक इलेक्ट्रॉन इसका आगे चला जाएगा, तो आप कह सकते हो कि इसके पास एक वैकेंट ऑर्बिटल है। वैकेंट ऑर्बिटल है इसका मतलब ये लुईस एसिड का काम कर सकता है, हालांकि काफी वीक लुईस एसिड होगा क्योंकि इसमें बैक डोनेशन हो रहा है, लेकिन फिर भी अगर अपने को इसमें अगर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने की बात अगर अपने को करनी है तो स्टूडेंट आपको लोन पेयर डोनर चाहिए, फिर इसके वैकेंट ऑर्बिटल में लोन पेयर डोनेट करने वाला चाहिए। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर अमोनिया है तो अमोनिया के पास में लोन पेयर है तो ये डोनेट करेगा, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना सकता है स्टूडेंट। अगर अपन मैं लेता हूं यहाँ पर आर एन एस टू, तो आर एन एस टू के अंदर भी आप जानते हो स्टूडेंट एल्किल ग्रुप यहाँ पर जुड़ा हुआ है, यहाँ पर लोन पेयर है, तो लोन पेयर अगर है तो ये लोन पेयर डोनर है तो यहाँ पर ये बॉन्ड बना सकता है। और सीओ के बारे में आपने कोऑर्डिनेशन Chemistry में पढ़ा होगा, काफी अच्छा स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, ये भी लोन पेयर दे सकता है। लेकिन सी एच फोर के पास में कोई डोनेट करने के लिए लोन पेयर नहीं है, तो ये बेसिकली बी एफ थ्री के साथ में कोई बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं कर पाएगा, तो आंसर will be second. चलो स्टूडेंट अपन नेक्स्ट क्वेश्चन 98 की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। Very important question. Basically metals student जो है वो मेटल जो है डाइल्यूट एसिड एंड वाटर के साथ में रिएक्शन कर लेती है, लेकिन कुछ मेटल ईसीएस में आपने पढ़ा होगा इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में, उसमें कॉपर के नीचे वाली जो मेटल्स होती हैं वो एग्जैक्टली डाइल्यूट एसिड के साथ में रिएक्शन नहीं करती, बट कंसंट्रेट एसिड हो तो रिएक्शन हो सकती है, ठीक है ना। जैसे डाइल्यूट एच एन ओ थ्री हुआ, एच टू एस ओ फोर हुआ, ठीक है ना, डाइल्यूट की बजाय कंसंट्रेट, डाइल्यूट आपने एच एन ओ थ्री ले लिया है ना, कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर ले लिया, डाइल्यूट नहीं, और कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर के अलावा कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री ले लिया, तो उनके साथ में तो हर मेटल रिएक्शन कर लेती है। लेकिन ए यू पी टी जो है वो इवन कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री के साथ में रिएक्शन नहीं करती है, तो आपने वहां पर पढ़ा एक्वा रेजिया रिएक्शन कर जाता है, ठीक है ना। एक्वा रेजिया जो है वो ए यू पी टी के साथ में भी रिएक्शन कर जाता है, क्योंकि वहां पर नेसेंट क्लोरीन मिलती है स्टूडेंट। तो बात यह है कि अपने वो ग्लास की बात करें, ग्लास तो एक्वा रेजिया के साथ में भी रिएक्शन नहीं करता, लेकिन वो किसमें सॉल्यूबल होगा, देखो इधर अगर अपन बात करें ग्लास की बात करें तो बेसिकली ग्लास के अंदर मेन कंपोजिशन जैसे सिलिका, सिलिकेट वगैरह होते हैं, ठीक है ना। बेसिकली प्रोडक्ट क्या होते हैं इसमें, मेनली कंपोनेंट क्या होते हैं, S I O two, C S I O three वगैरह। तो ये डाइल्यूट एसिड के साथ में भी रिएक्शन नहीं करते हैं, कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री के साथ में भी रिएक्शन नहीं करते हैं। एक्वा रेजिया क्या होता है स्टूडेंट, एक एच एन ओ थ्री और तीन मोल यहाँ पर एच सी एल हो तो इस मिक्सर को अपन क्या बोलते हैं, एक्वा रेजिया, ठीक है ना। ए यू पी टी के साथ में रिएक्शन कराने के लिए बेसिकली काम में लेते हैं। लेकिन अपन एस आई ओ टू के साथ में अगर रिएक्शन इनके साथ में रिएक्शन करवाना चाहें तो इनके साथ में ये रिएक्शन नहीं करवा पाता है। तो बेसिकली ये सॉल्युबल होता है एच एफ के अंदर, जो कांच जो होता है, है ना, वो सॉल्युबल होता है एच एफ में। उसका कारण क्या है, कांच के अंदर बेसिकली एस आई ओ टू है, तो जब अपन रिएक्शन अपन इसकी HF से करवाते हैं तो सिलिकॉन का फ्लोराइड बनता है। तो अपन यहाँ पर चार मॉलिक्यूल ले लेते हैं, तो यहाँ पर कंपाउंड क्या बनेगा, SiF4 बनेगा और यहाँ पर दो वाटर मॉलिक्यूल बनेगा। अपन जानते हैं स्टूडेंट कि सिलिकॉन थर्ड पीरियड को बिलोंग करता है, इसकी मैक्सिमम कोवलेंसी कितनी होती है, छह। तो आप ये जानते हो कि अगर दो HF और आप लोगे तो भी ये मैक्सिमम कोवलेंसी तक कंपाउंड बना लेगा H2SiF6, ठीक है ना। इसके कारण ये कंपाउंड सिलिका जो है वो सोल्यूबल है, ठीक है ना। HF से रिएक्शन यहाँ पर हो रही है और ये कंपाउंड बन रहा है, इसका नाम क्या होगा, हेक्साफ्लोरिडोसिलिक फोर एसिड, ठीक है ना। तो इस कंपाउंड बनने के कारण अगर आप यहाँ पर कैल्शियम सिलिकेट लेते हैं, ग्लास के अंदर बेसिकली क्या होता है, है ना, SiO2 या कैल्शियम सिलिकेट ले लो। चलो कैल्शियम सिलिकेट अगर आपने लिया तो भी आप HF के साथ में रिएक्शन बता सकते हो। जैसे SiO2 की आपने रिएक्शन कराई, चार HF लिए थे, उसी प्रकार कैल्शियम ऑक्साइड भी तो है इसमें, कैल्शियम ऑक्साइड है तो कैल्शियम ऑक्साइड का फ्लोराइड बनाने के लिए आपको यहाँ पर दो एक्स्ट्रा लेने पड़ेंगे। तो आप मुझे बताओ कैल्शियम का क्या बन जाएगा, फ्लोराइड, सिलिकॉन का क्या बन जाएगा, फ्लोराइड, और वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पर कितने बन जाएंगे, तीन। आप फर्दर HF की रिएक्शन कराना चाहो तो यहाँ पर रिएक्शन होगी क्या, नहीं, बट यहाँ पर दो HF के साथ में रिएक्शन हो जाएगी तो क्या बन जाएगा स्टूडेंट, H2SiF6। तो final products are CF2, H2SiF6 और H2O। तो बेसिकली ग्लास जो है वो किसमें सॉल्युबल होता है, HF में। काफी ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अपन बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, इसमें आंसर कौन सा जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट अपन बात करते हैं 99। इस क्वेश्चन में अपन अपने को ये पूछा है स्टूडेंट्स कि when copper sulphate solution, copper sulphate solution is treated with excess of Ki, then final product will be. तो एक अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को अपन बात करते हैं। चलो जैसे फॉर एग्जांपल कॉपर सल्फेट लिया, कॉपर सल्फेट की रिएक्शन अपन करवा रहे हैं एक्सेस ऑफ Ki। तो अगर अपन Ki से स्टूडेंट रिएक्शन करवा रहे हैं तो ये प्लस टू के अंदर है, तो पहले इसका सोल्ट जो है वो आयोडाइड बनेगा इसका प्लस टू के अंदर, लेकिन ये कंपाउंड जैसा कि ऊपर क्वेश्चन भी आ चुका है, ये क्वेश्चन ये, ये क्या होगा, अनस्टेबल होगा। Cu plus two क्या होगा स्टूडेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और आई माइनस क्या होगा, रिड्यूसिंग एजेंट। क्या होगा यहाँ पर, इंट्रामोलिकुलर रिडॉक्स, और इंट्रामोलिकुलर रिडॉक्स होगा तो प्रोडक्ट क्या बनेगा बोलो, यहाँ पर Cu2 I2 और I2, इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं टू सी यू आई। कहने का मतलब है कि अपना कॉपर जो है प्लस टू की बजाय किस में चला गया, प्लस वन में। अब अपन जानते हैं कि अपने पास Ki का तो क्या है, एक्सेस है, और कॉपर जो है उसके साथ में आयोडीन लिगेंड का काम करेगा, तो कोऑर्डिनेशन नंबर चार है, तो तीन Ki के साथ में रिएक्शन करके फाइनल प्रोडक्ट अपने पास कौन सा बनेगा, K3CuI4, ठीक है ना। Cu I to जो है वो यहाँ पर क्या होगा, इनसोल्युबल कंपाउंड होगा, और इनसोल्युबल कंपाउंड है जो Ki के साथ में रिएक्शन करके सॉल्युबल कंपाउंड बनाता है कौन सा, है ना, पोटेशियम टेट्रा आयोडो या आयोडिडो क्यूब, है ना, कॉपर। अब आप क्यूप्रेट, क्यूप्रेट और ऑक्सीडेशन स्टेट अपन इसका प्लस वन बता देंगे। तो बेसिकली इसमें फाइनल प्रोडक्ट कौन सा बन रहा है, जनरली जब अपन किसी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का फॉर्मेशन करते हैं तो लुईस एसिड बेस इंटरेक्शन होता है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का वो एग्जांपल होता है, बट एग्जैक्टली इसमें रिडॉक्स भी हो रही है, इसलिए आपने कॉपर प्लस टू में लिया था, बट फाइनल प्रोडक्ट के अंदर कॉपर किसमें है, प्लस वन में। स्टूडेंट्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। Question number hundred, question number hundred है कि विच मॉलिक्यूल इज पैरामैग्नेटिक। तो स्टूडेंट पैरामैग्नेटिज्म जो है वो अनपेड इलेक्ट्रॉन के कारण आती है। तो अनपेड इलेक्ट्रॉन के कारण अगर अपन बात करें तो बेसिकली ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज आपको सी एल ओ टू इसके अंदर डायरेक्ट ही आंसर मिल गया। इसके अंदर वैलेंस इलेक्ट्रॉन सात होते हैं, तो चार तो यूटिलाइज हो गए, पांच छह और सात, ठीक है ना, चार इलेक्ट्रॉन इधर यूटिलाइज हो गए और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर रह गया। तो इसके पास ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है और ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज ऑलवेज क्या होगी बोलो, वो क्या होगी, पैरामैग्नेटिक होगी। तो आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट्स में, थर्ड। तो थैंक यू स्टूडेंट्स, उम्मीद है आपका पेपर अच्छा गया होगा, और अगर पेपर में कोई क्वेश्चन आपका गलत भी हुआ है तो स्वागत है आपका CLC में। Thank you.